हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए आज स्टार्ट करते हैं आपका exercise 5.3 for your chapter arithmetic progressions. और एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हम लोग concept देखेंगे जो एक्सरसाइज में यूज होने वाले हैं। तो इस एक्सरसाइज में यूज होगा sum of first n term of AP. तो मानो कोई एपी है आपका ए, नेक्स्ट टर्म क्या होगा A plus D, next A plus two D, यहाँ डी कॉमन डिफरेंस है, next A plus three D, और इस तरह से लास्ट टर्म क्या होगा, हम पढ़ चुके हैं पहली एक्सरसाइज में, A plus n minus one into D. Suppose this is an A P having n terms. अब हमें चाहिए इन सभी टर्म्स का सम, तो let S n be the sum of n term, ठीक है। तो इसकी वैल्यू होगी A plus A plus D plus A plus two D plus A plus three D plus, और इस तरह चलते चलते A plus n minus one into D. चलिए इसे स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताता हूँ एक अच्छा तरीका। सपोज हमें one plus two plus three plus four plus five इन नंबर्स का सम निकालना है और इसका नाम दे देता हूँ मैं एस। तो एक तरीका तो है one and two, three and three, six and four, ten and five, fifteen, ऐसे हम निकाल सकते हैं। एक और तरीका है, हम फिर से इसको रिवर्स ऑर्डर में लिखते हैं नंबर्स को। तो क्या आएगा आपका, देखो यहाँ सबसे पहले फाइव आएगा, प्लस फिर फोर आएगा, प्लस फिर थ्री आएगा, प्लस फिर टू आएगा, प्लस वन। अब हम दोनों, दोनों को जो सीरीज है हमारी दोनों को ऐड कर देते हैं। देखिए क्या होगा, ट्वाइस ऑफ एस हो जाएगा यहाँ पर। यहाँ देखिए one plus five six, two plus four six, three plus three six, four plus two six, five plus one six. कितने टाइम सिक्स हुआ यहाँ पे, वन टू थ्री फोर फाइव, यानी number of term time. Number of term कितने थे हमारे फाइव, तो it is five time of six. तो एस की वैल्यू कैसी आ गई, एस की वैल्यू होगी five time of six by two. क्या वैल्यू आएगी, टू थ्री जा सिक्स और थ्री फाइव जा फिफ्टीन। ठीक इसी concept को हम यहाँ पर सम ऑफ एन टर्म निकालने में यूज करेंगे। तो आइए देखते हैं method to find the sum of n term. उसके लिए हम फॉर्मूला बनाने जा रहे हैं। तो अगेन लिखेंगे हम लोग एस एन इक्वल टू कितना होगा, देखो अभी उस टर्म को मैं सबसे पहले लिखना चाहूँगा, तो ये होगा A plus n minus one into D, यानी मैंने लास्ट टर्म से स्टार्ट किया। अब मुझे बता सकते हैं इससे पहले वाला टर्म क्या होगा, यहाँ पर जो टर्म होगा वो क्या होगा, एन से एक कम हो जाएगा, यानी A plus n minus one minus one into D, यानी क्या होगा A plus n minus two into D, तो ये होगा A plus n minus two into D. और इस तरह चलते चलते लास्ट टर्म क्या होगा, ये आपको मालूम है, ये होगा आपका ए।
चलिए इन दोनों का हम सम करके देखते हैं। तो twice of S N, total number of term कितने थे हमारे, एन टर्म्स, तो इसमें भी कितने टर्म है, एन टर्म्स, कॉरस्पॉन्डिंग टर्म्स का मल्टीप्लाई ऐड करते चले जाओ, कितना होगा, A plus A plus N minus one into D, यानी ये होगा two A plus N minus one into D, पहला हुआ। आइए हम नेक्स्ट देखते हैं, ये होगा आपका, ध्यान से देखिएगा, ए प्लस डी, यहाँ दिखाता हूँ आपको, A plus D plus A plus N minus two into D, A और ए ऐड कीजिएगा टू ए प्लस, अब बाकी जो ये और ये टर्म बचा है दोनों में डी कॉमन है, तो मैं डी को कॉमन ले लेता हूँ, क्या आएगा यहाँ पे वन बचेगा प्लस एन माइनस टू, देखिए क्या आया, टू ए प्लस और N minus two plus one, N minus one into D, देखो ये सेम है ना, तो फिर से आया two A plus N minus one into D. इस तरह से आप देखेंगे हर एक टर्म इतना ही आएगा, यहाँ पर डी एक एक इंक्रीज होता जाए, यहाँ पर डी एक एक कम होता चला जाएगा, लास्ट में ए बचेगा, ए को हम इसे मल्टीप्लाई इसमें ऐड करेंगे, देखिए क्या आएगा लास्ट टर्म, ये होगा आपका A plus A two A plus N minus one into D. तो इस तरह से आप देखेंगे कि value of each term is same and total number of term कितने हैं, एन, तो सबका सम कितना हो जाएगा, that will be N time of two A plus N minus one into D, but it is the value of twice of S N, therefore S N कितना होगा, N by two into two A plus N minus one into D. It is sum of first n term. First n term means always start with first term. ध्यान रखना है, हम बीच में से नहीं निकाल सकते इससे डायरेक्ट, हम इसे फर्स्ट टर्म से स्टार्ट करेंगे तभी निकल सकता है। आइए एक बात और ध्यान रखेंगे यहाँ पर, यदि मैं इसी को आगे लिखूं, एक तो आपका ये फॉर्मूला हो गया, ये फाइनल हो गया फॉर्मूला। अब मैं इसी में आगे बता रहा हूँ कि इस रिजल्ट को यदि मैं इक्वेशन नंबर वन लिख दूँ तो इसी रिजल्ट को यूज करते हुए we know that nth term के लिए फॉर्मूला क्या होगा, a plus N minus one into D. इसको इक्वेशन नंबर टू लिख लेते हैं। Now from equation number one, देखिए यहाँ से क्या मिलेगा आपको रिजल्ट। एस एन हमारा क्या था, N by two two A plus N minus one into D. इसको हम लिख सकते हैं N by two into A plus A, इस टू ए को मैं ए प्लस ए स्प्लिट कर रहा हूँ, plus N minus one into D, that's equal to N by two into A plus, और ये जो ये वाला पार्ट है ये, इसको देखिए इक्वेशन नंबर टू से ये मैच करता है क्या सेम, तो कितना होगा plus A N, A plus A N. और यदि किसी सीक्वेंस में कुल एन ही टर्म्स हों तो this will be your last term, इसको हम एल भी कह सकते हैं। तो उस टाइम लिखेंगे आप लोग S N equal to N by two total number of turn N, N by two first term plus last term. तो ये भी आपका सम ऑफ एन टर्म निकालने का फार्मूला है। तो जिसमें हमें first term as well as last term मालूम होगा तो उसमें नंबर ऑफ टर्म हम पहले कैलकुलेट करेंगे, फिर एन की वैल्यू यहाँ रखेंगे और फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का ऐड करके यहाँ पे एन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, आपको सम ऑफ एन टर्म मिल जाएगा। और जिसमें आपको लास्ट टर्म मालूम नहीं होगा उसमें हमारे पास नंबर ऑफ टर्म्स होगा कि find the sum of first twenty terms या फर्स्ट टेन टर्म्स, तो उसमें हम लोग N by two into two A plus N minus one into D इस वाले फॉर्मूले से यूज करेंगे। तो स्टूडेंट ये आपके पास फार्मूले हैं, दोनों फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक फार्मूला नंबर वन और दूसरा फार्मूला नंबर थ्री। और फार्मूला नंबर टू का हम यूज कर चुके हैं इससे पहली एक्सरसाइज में। तो आइए देखते हैं एक्सरसाइज अभी आपका 5.3। तो यहाँ पर इस एक्सरसाइज में सभी questions sum of N terms के ऊपर दिए गए हैं और उसमें जहाँ भी ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे हम लोग एनथ टर्म यानी A N equal to A plus N minus one into D का यूज कर सकते हैं, क्योंकि वो हम लोग इससे पहले कर चुके हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं Exercise 5.3। ये है आपका Exercise 5.3 और चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। यहाँ पर आपको दिया गया है find the sum of the following APs. चलिए पहला पार्ट देखते हैं इसका, टू सेवन ट्वेल्व और ये हमें अप टू टेन टर्म्स तक, टेन लास्ट टर्म टेन नहीं है, टेन टर्म्स तक निकालना है। तो यहाँ पर ए की वैल्यू देखिए कितना है, ये आपका सेवन है और ये ट्वेल्व है। तो यहाँ पर ए कितना है देखो टू, और डी कितना है, डी आएगा seven minus two equal to five. N कितना है that equal to ten, ten terms के लिए। तो एस टेन की वैल्यू, एस एन का फॉर्मूला लगाएंगे using S N equal to N by two two A plus N minus one into D. तो ये होगा आपका ten by two two into A, तो टू टू या फोर लिख दूँ या टू इंटू टू लिख के दिखाऊँ, प्लस ये टेन माइनस वन और डी कितना आपका फाइव। तो देखिए यहाँ पर आएगा आपका फाइव इंटू ये फाइव जा कैंसिल हो जाएगा और ये फोर प्लस इधर nine, ten minus one nine, nine five जा फोर्टी फाइव, तो ये फाइव इंटू और ये हुआ फोर्टी नाइन। तो ये वाली होती है देखिए फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी फोर, तो आपका आंसर आया टू हंड्रेड फोर्टी फाइव। तो ये तो आपका फर्स्ट पार्ट और अभी हम लोग सेकंड पार्ट देखेंगे। यहाँ पर जो आपको सीक्वेंस दी गई है ये है minus thirty seven, minus thirty seven, minus thirty three, minus twenty nine, और कहाँ तक निकालना है? अप टू ट्वेल्व टर्म्स तक। तो यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी होगी? माइनस थर्टी सेवन, और डी की वैल्यू चेक करिएगा, देखो minus thirty three minus minus thirty seven, यानी minus thirty three plus thirty seven, तो ये आपका फोर आ गया। और अभी क्या यूज करेंगे हम लोग, एन की वैल्यू यहाँ पर दी हुई है, एन कितना है, एन है आपका ट्वेल्व। तो तीनों वैल्यू को यूज करते हुए हम एस एन का फॉर्मूला यूज करते हैं। यहाँ पर n by two, two A plus n minus one into D. चलिए वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। ये twelve by two into two, A की वैल्यू कितनी है minus thirty seven plus n minus one, n की value twelve minus one into D four, तो ये हुआ सिक्स इंटू और ये ट्वाइस ऑफ थर्टी सेवन, तो ये सेवेंटी फोर हो जाएगा। टू सेवन जा फोर्टीन, टू थ्री जा सिक्स, सेवन, सेवेंटी फोर वो भी माइनस का प्लस, और यहाँ पर इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, तो देखिए ये बचा सिक्स और यहाँ पे क्या आएगा ये माइनस का थर्टी, तो ये माइनस का one eighty will be the answer. तो ये था आपका सेकंड पार्ट, और अभी हम थर्ड पार्ट देखेंगे इसी क्वेश्चन का। यहाँ पर आपको दिया गया है zero point six, one point seven, two point eight और ये हंड्रेड टर्म्स तक निकालना है। तो ए कितना होगा जीरो पॉइंट सिक्स, डी कितना होगा one point seven minus zero point six that's equal to one point one, और एन कितना होगा ये हंड्रेड होगा। Using S N equal to N by two, two A plus n minus one into D, hundred by two twice of zero point six plus hundred minus one into D की वैल्यू वन पॉइंट वन, तो ये होता है आपका फिफ्टी इंटू और ये वन पॉइंट टू प्लस और ये ninety nine into one point one, तो ये हो जाएगा आपका देखो नाइन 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 नाइन, तो नाइन और ये एट और ये टेन, और कितने पॉइंट बाद डेसिमल है वन पॉइंट बाद है वन जीरो एट, तो fifty into one point two plus one zero eight point nine. चलिए ऐड करते हैं दोनों को, तो ये होगा फिफ्टी इंटू और यहाँ पर वन पॉइंट टू जब ऐड करेंगे तो डेसिमल के बाद आपका वन आएगा और इधर जीरो हो जाएगा और ये वन हो जाएगा और ये वन हो जाएगा। अभी इसको हम फिफ्टी से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ से जीरो से एडजस्ट होकर डेसिमल हट जाएगा और फिर आएगा फाइव फाइव जीरो फाइव। तो स्टूडेंट ये हुआ आपका आंसर फॉर इसका थर्ड पार्ट। और अभी हम फोर्थ पार्ट देखेंगे। यहाँ पर आपको दिया गया है one by fifteen, one by twelve, थोड़ा बड़ा लिखता हूँ, one by fifteen, one by twelve, one by ten, और ऐसे चलते आपको कितने टर्म तक जाना है, इलेवन टर्म्स तक, इलेवन टर्म्स। आइए देखते हैं, ए की वैल्यू है वन बाई फिफ्टीन, डी है one by twelve minus one by fifteen, कितना होगा, ये हो जाएगा आपका, दोनों के लिए क्या ले लें हम लोग, सिक्सटी ले लें, तो ये फाइव जा और ये फोर जा, तो ये वन बाई सिक्सटी आ गया, और एन की वैल्यू है यहाँ पर इलेवन, तो एस इलेवन फार्मूला आपके सामने है, इसी को यूज करता हूँ मैं। Eleven by two twice of A की value one by fifteen plus N minus one, eleven minus one into D one by sixty, eleven by two, और ये वैल्यू आएगी देखो आपकी टू बाई फिफ्टीन प्लस और यहाँ पर टेन बाई सिक्सटी, और इसको वन बाई सिक्स कहेंगे हम लोग। तो इलेवन बाई टू, इधर हम लेंगे थर्टी, तो ये फोर हो जाएगा और इधर आपका फाइव हो जाएगा। तो ये हुआ आपका देखो फोर एंड फाइव नाइन, तो ऊपर तो आपका नाइन्टी नाइन हो गया और नीचे आपका टू इंटू थर्टी। कैंसिल करते हैं यहाँ पर, ये टेन जा चला जाएगा और ये थ्री थ्री, तो ये आंसर होगा आपका थ्री थ्री अपॉन ट्वेंटी। तो thirty three by twenty will be the sum of first n term for fourth part. अभी क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे यहाँ पर, और देखिए यहाँ पर दिया हुआ है to find the sum given below. तो यहाँ पर सीरीज दी हुई है आपको seven plus ten one and half plus ten and half plus fourteen plus इस तरह आपका एटी फोर तक जाना है। ए की वैल्यू है यहाँ पर हमारे पास सेवन, एल की वैल्यू है देखिए ए एन, इसी को मैं ए एन कह सकता हूँ, पहले लिख देता हूँ let there are N terms in series, जब बीच में प्लस आता जाता है तो हम सीरीज बोलते हैं। तो ए की वैल्यू यहाँ पे कितना है सेवन, एंड, uh, ए एन की वैल्यू that is L, इसी को हम लास्ट टर्म बोलेंगे दैट इज एटी फोर, और हमें एन निकालना है, तो using a N equal to A plus N minus one into D कितना होगा seven plus N minus one into D की वैल्यू कितनी है यहाँ पर टेन एंड हाफ, यहाँ लेता हूँ D equal to, uh, twenty one by two minus seven, तो twenty one minus fourteen by two, seven by two, तो आप देखेंगे यहाँ पर आएगा आपका सेवन बाई टू और ए एन की वैल्यू एटी फोर। अभी मैं पूरे को टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, या पहले इसे भी लेफ्ट में ले आता हूँ। Eighty four minus seven equal to N minus one into seven by two हो जाएगा। जब इसमें हम सेवन कम करेंगे तो ये आ जाएगा आपका सेवेंटी सेवन और इक्वल टू होगा आपका N minus one into seven by two. तो एन माइनस वन की वैल्यू कितनी हुई seventy seven divided by seven multiply by two, तो ये होगा आपका इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, तो एन माइनस वन की वैल्यू ट्वेंटी टू आई, तो एन की वैल्यू होगी ट्वेंटी थ्री। अब आपके पास एन की वैल्यू है, तो देखिए आप एस एन कैसे निकाल सकते हैं। देयरफॉर एस एन का फार्मूला क्या था, N by two A plus L, तो ये हो जाएगा आपका twenty three by two, first term is seven and this is eighty four, तो ट्वेंटी थ्री इंटू और ये नाइन्टी वन अपॉन टू, हम मल्टीप्लाई करेंगे होगा टू थ्री टू थ्री वन से करेंगे तो नाइन से हो जाएगा, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और नाइन टू जा एटीन, तो ये टू जीरो सेवन हो जाएगा। ये थ्री और यहाँ पर नाइन और ये जीरो और टू, तो two zero nine three upon two. तो देखिए अभी वैल्यू कितनी आती है, यहाँ आएगा आपका टू वन जा टू जीरो, टू एट जा टू फोर जा एट और टू सिक्स जा वन बाई टू। तो एस एन की वैल्यू यानी कि एस कितने टर्म थे हमारे, देखो ये थे एन की वैल्यू ट्वेंटी थ्री यानी एस ट्वेंटी थ्री की वैल्यू, ये आई आपकी one zero four six and half. आइए इसका सेकंड पार्ट देखते हैं, क्वेश्चन में पार्ट्स दिए हुए हैं इसमें भी। ये आपका फर्स्ट पार्ट था, यहाँ दिया है थर्टी फोर, सेकंड पार्ट में यहाँ दिया है thirty four plus thirty two plus thirty plus यहाँ टेन तक जाना है, तो यहाँ पर ए की वैल्यू थर्टी फोर हो गई और एल की वैल्यू टेन हो गई, इसी को हम ए एन कहते हैं। तो let there n term, then A N की value a plus n minus one into d. तो यहाँ पर इसको हम ए एन लेंगे तो ए एन की वैल्यू तो आपकी देखो टेन हो गई और ये ए की value thirty four plus n minus one और डी की वैल्यू अभी कैलकुलेट करेंगे। डी कितना होगा, thirty two minus d equal to, ये होगा thirty two minus thirty four that's equal to minus two, तो ये माइनस टू हुआ। जब हम इसको इधर ले जाएंगे तो ये आपका टेन माइनस थर्टी फोर और ये वैल्यू हो गई आपकी n minus minus two minus twice of n minus one और ये माइनस होगा twenty four minus twice of n minus one, minus minus cancel, ये ट्वेल्व टाइम कट जाएगा तो n minus one equal to twelve means n equal to thirteen. N की वैल्यू अब आपके पास है। तो आइए अभी सेम फार्मूला हम लोग यूज करेंगे। तो ये होगा आपका एस थर्टीन इक्वल टू कितना आएगा, thirteen by two into a plus a की वैल्यू कितनी है थर्टी फोर और प्लस एल की वैल्यू टेन, तो ये होगा आपका thirteen by two into forty four और ये मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी टू से चला जाएगा और ये वैल्यू होगी देखो टू सिक्स टू सिक्स तो सिक्स एट सिक्स, तो ये आपका आएगा two, two hundred and eighty six. तो ये था आपका सेकंड पार्ट। अभी हम थर्ड पार्ट देखेंगे और यहाँ पर आपको दिया है जो सीरीज है थर्ड पार्ट में ये minus five plus minus eight plus minus eleven और इस तरह माइनस टू थर्टी तक जाना है आपको। लास्ट टर्म जो होगा माइनस टू थर्टी। तो मानो एन टर्म है तो ए एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, a plus n minus one into d कितना हो गया minus five plus n minus one into minus कितना माइनस एट माइनस फाइव, ये minus eight minus minus five कितना होगा डी की वैल्यू, ये हो गया आपकी minus eight plus five minus three, तो माइनस थ्री। ए एन की value minus two thirty three minus two thirty equal to होगा माइनस फाइव माइनस के three into n minus one. इसको मैं इधर ले आता हूँ माइनस फाइव को, तो रिजल्ट मिलेगा आपको, ये प्लस हो जाएगा तो माइनस के two twenty five equal to three time minus का इंटू एन माइनस वन। और अभी आप देखेंगे यहाँ पर माइनस माइनस कैंसिल और थ्री से मैं इसको कैंसिल करूँ तो एन माइनस वन की वैल्यू होगी Two twenty five by three यानी कि थ्री सेवन जा और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, सेवेंटी फाइव और इम्प्लाइज एन की वैल्यू हो गई आपकी सेवेंटी सिक्स। अब आप लोग फार्मूला लगा सकते हैं S N equal to N by two first term plus last term, और ये होगा आपका एन की value seventy six by two, first term कितना था आपका माइनस का फाइव और लास्ट टर्म था आपका माइनस टू थर्टी। तो ये हो जाएगा आपका, देखो इससे हम कैंसिल करेंगे सबसे पहले तो ये आपका चला जाएगा सेवेंटी सिक्स में टू सिक्स टू थ्री जा सिक्स और टू एट जा, और अंदर जब देखेंगे तो ये होगा आपका माइनस में ही हो जाएगा दोनों, तो माइनस के टू थर्टी फाइव। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो टू थर्टी फाइव को थर्टी एट से मल्टीप्लाई कीजिएगा, ये एट फाइव जा फोर्टी और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और ये ट्वेंटी एट हो जाएगा, और एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन एंड टू एटीन। अभी आप लोग थ्री से लीजिएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन वन टेन और थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन, तो ये जीरो थ्री यहाँ पर नाइन हो जाएगा और ये आपका एट, तो एट नाइन थ्री जीरो, तो वैल्यू आएगी एट नाइन थ्री जीरो और वैल्यू माइनस की होगी। तो स्टूडेंट इस तरह से आपका थर्ड पार्ट था। अभी हम लोग ओके ओनली थ्री पार्ट्स हैं क्वेश्चन में, अभी थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो स्टूडेंट यहाँ पर आपको दिया है, देखिए फर्स्ट पार्ट में ए की वैल्यू दी है आपको फाइव, डी का वैल्यू आपका थ्री, ए एन का वैल्यू फिफ्टी। उन्होंने बताया कि एन निकालो और एस एन निकालो। तो पहले तो मैं एन निकालूंगा using A N equal to A plus N minus one into D. तो ए की वैल्यू कितनी है आपकी five plus N minus one into D आपका थ्री है और ये आपको फिफ्टी दिया है। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर्टी फाइव हो जाएगा, that's equal to thrice of N minus one, three से फिफ्टीन टाइम चला जाएगा, तो ये होगा आपका fifteen equal to N minus one implies N equal to sixteen. तो ये एन की वैल्यू आ गई। अब हम एस एन निकालेंगे तो फार्मूला है N by two first term plus last term, यानी A plus A N, A plus A N मैंने आपको समझाया था एक्सरसाइज के स्टार्टिंग में, ए एन भी कहते हैं इसको, लास्ट टर्म भी कहते हैं। तो that will be sixteen by two into first term क्या आपका फाइव प्लस फिफ्टी, और ये हुआ एट टाइम और इधर जाएगा आपका एट इंटू फिफ्टी फाइव। तो ये वैल्यू आएगी फाइव एट जा एट फाइव जा फोर्टी, एट फाइव जा फोर्टी एंड फोर, कैरी ऑन था आपका ये फोर फोर्टी। आइए हम सेकंड पार्ट देखें, और यहाँ पर देखो आपको दिया हुआ है A equal to seven, A thirteen equal to thirty five और डी का वैल्यू दिया गया है आपको निकालने के लिए और एस थर्टीन दोनों ही आपको निकालने हैं। तो चलिए फॉर्मूला करते हैं using A N equal to A plus N minus one into D. तो इसको यूज करते हुए बताइए अब मेरे को ए थर्टीन, देयरफॉर ए थर्टीन का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये होगा A plus thirteen minus one into D. Value substitute कीजिए, ए थर्टीन की वैल्यू थर्टी फाइव है इक्वल टू ए की value seven plus thirteen minus one twelve into D, तो यहाँ पे ट्वेंटी एट हो जाएगा इक्वल टू ट्वेल्व डी और डी का वैल्यू आएगा twenty eight by twelve. Seven से कैंसिल करते हैं, सेवन फोर जार सेवन थ्री जार, तो डी का वैल्यू आपका फोर बाई थ्री आया। अब देखिए डी का वैल्यू आपका फोर बाई थ्री आया, इसको यूज करते हुए मुझे क्या निकालना है, एस थर्टीन। तो using S N equal to N by two into A plus L, first term और लास्ट टर्म, या ए एन कह सकते हैं इसको। क्या होगा आपका, ये होगा एस हमें थर्टीन निकालना है तो ये थर्टीन एन की जगह थर्टीन रख दीजिए, twice of A plus A thirteen हो जाएगा। तो ये होगा thirteen by two into A की वैल्यू सेवन और ए थर्टीन is thirty five, तो ये होगा thirteen by two into forty two, two से काटेंगे तो ये ट्वेंटी वन हो जाएगा। और अभी हम लोग इसे थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे और ये होगा थर्टीन वन जा थर्टीन और थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स एंड ट्वेंटी सेवन, तो ये वैल्यू आई आपकी टू सेवेंटी थ्री। तो इस तरह से आपकी देखिए एक वैल्यू आई फोर बाई थ्री और दूसरी आपकी टू सेवेंटी थ्री, तो दोनों वैल्यू आपकी कैलकुलेट हो गई। आइए देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। तो ये है आपका third part of question number three. यहाँ दिया है आपको A equal to A twelve, A twelve का वैल्यू दिया है आपको थर्टी सेवन, डी का वैल्यू दिया है थ्री, आपको निकालना है ए का वैल्यू और एस ट्वेल्व का वैल्यू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं using A twelve equal to A plus क्या हो जाएगा एन एन टर्म के लिए twelve minus one into D, और ये वैल्यू आएगी आपकी देखिए ए प्लस इलेवन और डी की वैल्यू थ्री और ए ट्वेल्व की वैल्यू दी है आपको थर्टी सेवन, तो ये होगा आपका thirty seven equal to A plus thirty three, ये आप कहेंगे A equal to thirty seven minus thirty three equal to four. अब आपके पास ए की वैल्यू आ गई है, तो again using S N equal to N by two into A plus A N, therefore S twelve निकालना है तो ट्वेल्व बाई टू, एन की वैल्यू ट्वेल्व रख रहे हैं हम यहाँ पर, ए प्लस ए ट्वेल्व, क्या वैल्यू हो जाएगी देखो, ये वैल्यू होगी आपकी सिक्स इंटू ए की वैल्यू अभी हमने निकाली है फोर और ये थर्टी सेवन। जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा सिक्स इंटू और इसका सम हो जाएगा आपका फोर्टी वन। तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो ये वाली आया आपकी टू फोर्टी सिक्स। और आइए अभी हम देखते हैं फोर्थ पार्ट ऑफ क्वेश्चन, और यहाँ पर आपको दिया हुआ है ए थ्री का value, A three equal to fifteen, S ten equal to one twenty five, आपको डी कैलकुलेट करना है और ए टेन कैलकुलेट करना है। तो देखिए वैल्यू क्या होगी, यहाँ पर यूजिंग, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, using A N equal to A plus N minus one into D, तो ए थ्री आपको दिया हुआ है, A three will be equal to A plus three minus one into D that equal to A plus twice of D, और ये वैल्यू आपको फिफ्टीन दिया हुआ है। तो एक तो आपको यहाँ से इक्वेशन मिल गई, हम लिख सकते हैं A plus twice of D equal to fifteen, equation number one. और आपको एक और चीज़ दी है यहाँ पर देखो, और यहाँ से आपको निकलेगा यूजिंग एस एन का फॉर्मूला लगाऊँ तो ये होगा N by two, two A plus N minus one into D. तो देयरफॉर एस टेन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये होगी ten by two into two A plus ten minus one into D. तो ये हो जाएगी आपकी, देखिए वैल्यू दी है वन ट्वेंटी फाइव और ये कैंसिल होकर आपका फाइव आएगा, इधर two A plus nine D, five से कैंसिल करेंगे, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी कि two A plus nine D की वैल्यू आ गई twenty five. It is equation number two. अब हम क्या करेंगे, इसका ट्वाइस करके यहाँ से सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो इक्वेशन वन का ट्वाइस कितना हो जाएगा देखो, two A plus four D equal to thirty, ये हमने सब्ट्रैक्ट किया तो ये कैंसिल हो जाएगा, इधर आपका फाइव डी आएगा, इधर आएगा आपका माइनस का फाइव, यानी डी की वैल्यू माइनस वन आ गई। अब डी की वैल्यू माइनस वन को हम कहाँ रखेंगे, इक्वेशन नंबर वन में, तो put d equal to minus one in equation number one, तो a plus twice of minus one equal to fifteen, यानी a minus two equal to fifteen, a की वैल्यू आई आपकी सेवनटीन। अभी आपके पास ए और डी हैं, तो आप क्या निकाल सकते हैं, आप ए टेन निकाल सकते हैं। Therefore A ten equal to A plus ten minus one into D. क्या आएगी वैल्यू, ये आएगी आपकी ए की value seventeen plus ten minus one nine हो गया, और डी का वैल्यू है माइनस वन, तो ये वैल्यू आएगा आपका seventeen minus nine that's equal to eight. तो स्टूडेंट ए टेन का वैल्यू आपका एट आया और ए डी का वैल्यू माइनस वन। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये आपका फोर्थ पार्ट कंप्लीट होता है। और आइए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट फिफ्थ नंबर।
और फिफ्थ पार्ट में आपको यहाँ पर फिर से पूछा है इफ डी इक्वल टू, ये फिफ्थ पार्ट है आपका, देखिए if D equal to 5, S nine equal to 75, तो आपको ए की वैल्यू बतानी है और ए नाइन की वैल्यू बतानी है। चलिए सबसे पहले यूज करते हैं A N equal to A plus N minus one into D, तो ए नाइन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, A plus nine minus one into D, तो ए इज फाइव, ए तो निकालना है हमें, तो ये ए निकालना है प्लस ये एट हो जाएगा, डी की वैल्यू फाइव, ए नाइन भी हमें निकालना है, तो ए नाइन भी हमें निकालना पड़ेगा। चलिए नो प्रॉब्लम, तो ए नाइन की वैल्यू हो जाएगी ये एट फाइव या फोर्टी, तो A plus forty, equation number one. और यहाँ पर हम लोग एस नाइन के लिए एस एन यूज करेंगे एन बाई टू, ऐसे देखिएगा ये आपका एन बाई टू और ये ए प्लस ए एन, तो ये होगा आपका नाइन, एस नाइन के लिए nine by two A plus A nine. अब यहाँ पर देखिए एस नाइन की वैल्यू आपको दी हुई है सेवेंटी फाइव और ये नाइन बाई टू, और इधर देखेंगे तो ए प्लस और ए नाइन की वैल्यू यहाँ पर देखिए ये वैल्यू दी हुई है, ये है आपका ए प्लस फोर्टी, तो ये होगा आपका nine by two into two A plus forty. यहाँ से मैं टू कॉमन ले लूँगा तो नाइन टाइम इधर है ए प्लस ट्वेंटी, इधर हमारा जो टू बाहर आया था ये टू इससे कैंसिल हो गया, तो ये होगा आपका nine time of A plus twenty, that's equal to seventy five. हम दोनों को थ्री से कैंसिल कर देते हैं तो ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और इधर थ्री हो जाएगा, तो इक्वेशन आएगी three A plus sixty equal to twenty five implies A की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए इक्वल टू होगा twenty five minus three A equal to twenty five minus sixty, that's equal to ये वैल्यू आपकी थर्टी फाइव आ रही है। चलो अजीब सा फ्रैक्शन है, तो ए की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस थर्टी फाइव बाई थ्री, ये आपकी ए की वैल्यू आ गई। और इसे वैल्यू को जब आप यहाँ पर पुट करेंगे तो put in equation number one, तो यहाँ पर ए नाइन की वैल्यू आ जाएगी ए यानी कि minus thirty five by three plus forty, तो ये हो जाएगा कितना बनता देखो, ये फोर्टी हो जाएगा वन ट्वेंटी प्लस ये होगा माइनस का thirty five divided by three, तो ये होगा positive eighty five by three is A nine. तो स्टूडेंट ये आपके दोनों आंसर आ गए, एक आपका ए नाइन का वैल्यू है और दूसरा आपका ए का वैल्यू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ए इक्वल टू माइनस के थर्टी फाइव बाई थ्री। आइए अभी देखते हैं sixth part of the question. तो सिक्स्थ पार्ट में आपको देखो यहाँ पर दिया गया है A equal to two, D equal to eight, S N equal to ninety. आपको फाइंड करना है N equal to and A N equal to. तो आइए फॉर्मूला लगाते हैं एस एन का, using S N equal to N by two, two A plus N minus one into D. तो क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ए एन नहीं है, ठीक है ना, तो ये आएगा आपका एन बाई टू और टू इंटू टू ए की वैल्यू हो गई, एन माइनस वन, डी की वैल्यू कितनी है एट। तो आप देखेंगे ये वैल्यू होगी आपकी एन बाई टू इंटू ये होगा फोर, यहाँ पे मैं कॉमन ले लेता हूँ फोर, तो मल्टीप्लाई बाई टू कर देता हूँ, तो ये वैल्यू आती है आपकी देखो two plus N minus one into यहाँ पर फोर रह जाएगा। इसे हम लिख सकते हैं two two cancel, N into यहाँ पर देखिए two plus four N minus four, तो ये हो जाएगा आपका फोर एन माइनस टू, तो N into four N minus two, जिसको मैं लिख सकता हूँ ट्वाइस ऑफ टू बाहर ले लेते हैं और इधर आएगा N into twice of N into N minus two N minus one, two N minus one, और इधर ये वैल्यू कितनी थी आपके एस एन की नाइन्टी, तो हम इसको कैंसिल करते हैं इससे, तो ये आपका फोर्टी फाइव हो जाता है। तो इक्वेशन आती है two N square minus N equal to forty five, जिसे आप लिख सकते हैं two N square minus N minus forty five equal to zero. तो ये होगा टू एन स्क्वायर फैक्टराइजेशन कर रहा हूँ, माइनस के टेन एन प्लस का नाइन एन और इक्वल टू माइनस के forty five equal to zero. अब इसमें और थोड़ा आप आगे बढ़ेंगे तो ये आपका आएगा एन कॉमन ले लेता हूँ मैं, टू एन कॉमन ले लेता हूँ यहाँ पर, तो ये आपका आएगा एन माइनस फाइव प्लस फिर नाइन कॉमन लेता हूँ, n minus five equal to zero, और यहाँ एन माइनस फाइव और टू एन प्लस नाइन दो फैक्टर हो जाएंगे इसके। तो या तो n minus five equal to zero, तो एन इक्वल टू आपका फाइव हो जाएगा, और दूसरा रिजल्ट जो है आपका आएगा एन इक्वल टू माइनस के nine upon two, not possible because it is not a counting number. तो ये ना लेकर के हम क्या लेंगे, ये तो आपका कैंसिल हो गया, तो आपका ये आंसर रहा। देयरफॉर यहाँ पर आप देखेंगे एन की वैल्यू आ गई आपकी फाइव। अब फाइव को एन इक्वल टू फाइव को यूज करके मैं ए एन निकालूंगा। सो ए एन की वैल्यू आएगी आपकी a plus n minus one into d. ये वैल्यू कितनी आ गई आपकी, ए की value two plus n five minus one, D की वैल्यू एट, तो टू प्लस और ये आएगा आपका फोर इंटू एट, तो ये thirty two plus two that's equal to thirty four. तो ये आपका ए एन का वैल्यू है। तो आप देखेंगे यहाँ पर एन का वैल्यू आया फाइव और ए एन का वैल्यू आया थर्टी फोर। तो ये था आपका पार्ट सिक्स। और अभी हम देखेंगे पार्ट सेवन्थ, और यहाँ पर फिर से आपको पूछा गया है कि if a equal to eight, seventh part में पूछा है, ये सिक्स था, ठीक है, ए इक्वल टू एट और A N equal to sixty two और एस एन इक्वल टू दिया हुआ है देखो यहाँ पर नाइन्टी, तो आपको एन इक्वल टू निकालना है और ए एन की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पर ये सिक्सटी टू और एस एन की वैल्यू ये नीचे वाली वैल्यू लेनी है, ये two hundred and ten, two hundred and ten. और आपसे पूछा है यहाँ पर देखो एन और डी, एन निकालना है और डी निकालना है। ये आपका seventh part two ten N D, N D, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग डी निकालेंगे, ये हमारा इससे निकल जाएगा ए और ए एन से। So using A N equal to a plus n minus one into d, तो ये वैल्यू होगी देखो यहाँ पर सिक्सटी टू और यहाँ पर ए की वैल्यू एट और ये होगा n minus one into d. अब ये सिक्सटी टू माइनस एट करेंगे तो ये आपका आएगा कितना, फिफ्टी फोर, और ये होगा equal to n minus one into d. Equation number one रख देते हैं। And now S n equal to formula होगा n by two two a plus n minus one into d. देखिए ये वैल्यू दी है two hundred and ten, n by two into two into a की वैल्यू एट प्लस और ये आपका n minus one into d की वैल्यू देखो यहाँ से उठा कर रख सकते हैं इक्वेशन नंबर वन से, ये फिफ्टी फोर हो जाएगा। क्या लिखेंगे फ्रॉम वन, तो यहाँ पर आपको मिलेगा देखो एन बाई टू इंटू और ये आपका कितना हुआ सिक्सटीन प्लस फिफ्टी फोर, तो ये हुआ आपका देखो सेवेंटी और ये टू हंड्रेड एंड टेन, तो एन की वैल्यू कितनी आई two hundred and ten multiply by two divide by seventy, तो ये हो गया थ्री जा थ्री टू जा सिक्स, तो एन इक्वल टू आया सिक्स। अब एन आपके पास है, आपको डी निकालना है, तो अभी फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन हम क्या करेंगे, ये एन की वैल्यू सिक्स यहाँ रख देंगे, तो फिफ्टी फोर इक्वल टू आएगा six minus one into d, that equal to five d equal to fifty four imply d equal to fifty four upon five. तो स्टूडेंट इस तरह से आपका डी का वैल्यू आ जाता है फिफ्टी फोर बाई फाइव और ये आपका एन का वैल्यू है। आइए अभी हम एट्थ पार्ट देखते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे जो डाटा दिया है ये कौन सा हो गया आपका सिक्स हो गया, सेवन हो गया, अभी एट देखते हैं। तो देखिए ये आपका एट्थ पार्ट और यहाँ उन्होंने दिया है देखो ए एन की वैल्यू इट इज फोर, फिर आपको दिया है डी का वैल्यू टू और एस एन का वैल्यू ये है माइनस फोर्टीन और आपसे एन और ए की वैल्यू पूछी है। तो सबसे पहले तो हम ए एन के लिए ट्राई करेंगे यहाँ पर। So using a n equal to a plus n minus one into d, four और ये ए प्लस और यहाँ पर आप देखिए आपको दिया है n minus one into d का वैल्यू आपको टू दिया हुआ है, तो a plus two n minus two और ये होगा आपका ए प्लस टू एन और माइनस टू को चले जाता हूँ इक्वल टू सिक्स। तो एक वैल्यू तो आपकी ये आ गई देखो ए प्लस टू एन की वैल्यू, इक्वेशन नंबर हम इसको वन कर देते हैं और अभी दूसरा फॉर्म लगाते हैं एस एन का, ये होगा n by two two a plus n minus one into d और यहाँ पर आप देखेंगे ये होगा आपका एन बाई टू इंटू और Twice of a, twice of a plus और एन माइनस वन, तो इसको मैं क्या करूँगा, इसे मैं लूँगा a plus a plus n minus one into d. जब मैं a plus n minus one into d की वैल्यू रखूँगा तो ये कितनी होगी, देखो a plus n minus one into d, ये वैल्यू, ये पूरी वैल्यू एक साथ दी गई है मेरे को, ये फोर हो जाएगा। तो n by two into a plus four equal to S n की वैल्यू आपको दी है माइनस के फोर्टी। तो इसको मैं लेफ्ट में ले आता हूँ, ये माइनस का ट्वेंटी एट हो जाएगा इक्वल टू एन इंटू और ये ए प्लस फोर हुआ। अभी आप यहाँ पर ए की वैल्यू रख सकते हैं, देखो यहीं से मैं आता हूँ, इसको इक्वेशन नंबर वन इसको ना लिख करके मैं करता हूँ a equal to implies a equal to कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पर ये हो जाएगा सिक्स माइनस टू एन, इसको इक्वेशन नंबर वन कर देता हूँ, यहाँ से ए की वैल्यू यहाँ रख देते हैं तो इम्प्लाइज होगा ट्वेंटी एट इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये होगा n into six minus two n plus four. तो इसे हम लिख सकते हैं माइनस के twenty eight equal to n into और अंदर आएगा हमारा माइनस के टू एन प्लस का टेन, बिल्कुल ठीक है। तो माइनस के two n square plus ten n equal to minus twenty eight. तो यहाँ पे देखो कोई क्वाड्रिकेशन बनेगी two n square minus ten n minus twenty eight equal to zero और ट्वेंटी एट टू जा फिफ्टी सिक्स। तो जब हम फिफ्टी सिक्स को लेंगे तो टू से कैंसिल करो, देखो कितना होता है, ये होगा आपका ट्वेंटी एट और फिर टू से चलेंगे तो ये फोर्टीन हो जाएगा, तो ये फोर्टीन फोर जा हो जाएगा। तो मैं लूँगा इसको two n square minus fourteen n plus के फोर एन और माइनस का twenty eight equal to zero. Imply factorization करते हैं तो टू एन कॉमन लेते हैं, यहाँ पर क्या मिलता है देखो, ये होगा आपका n minus seven plus four लेंगे तो n minus seven equal to zero. तो यहाँ से आपका आता है एन माइनस सेवन एक फैक्टर और दूसरा आ जाएगा two n minus four equal to zero. और इससे आपको दो वैल्यू मिलेंगी, या तो आपको एन की वैल्यू मिलेगी implies n equal to seven और एन इक्वल टू ये आपका प्लस में था तो ये आएगा माइनस के फोर बाई टू और ये वैल्यू आ जाएगी आपकी देखो माइनस टू और it is not a natural number so it is not possible. तो ये तो आपका पॉसिबल नहीं है। तो आपका एन का वैल्यू आया सेवन। अब एन की वैल्यू सेवन यदि मैं यहाँ रख दूँ तो फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, तो कहाँ दूँ आपको, मैं यहाँ दे दूँ, यहाँ देता हूँ फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, ए की वैल्यू आएगी six minus twice of n की वैल्यू कितना है सेवन, तो six minus fourteen minus eight. तो आप देखेंगे एन इक्वल टू सेवन और a equal to minus eight. तो it is the question for your eighth part. और अभी नाइन्थ पार्ट देखते हैं इसका। नाइन्थ पार्ट में आपको दिया है ए की वैल्यू ये है आपका नाइन्थ पार्ट और ए इक्वल टू दिया है थ्री, एन इक्वल टू है एट, एस की वैल्यू है वन नाइन्टी टू और डी पूछा गया है। देखिए आप तब तक सोचिए और मैं इसको मिटा के आता हूँ। तो यानी जितनी तरह से भी इंटरप्रिटेशन हो सकता है ये सब आपको थर्ड क्वेश्चन में ही सिखा दिया इन लोगों ने। तो आप यहाँ पर देखेंगे ए एन एस, तो मैं चलता हूँ एस के लिए। तो एस की वैल्यू लेते हैं हम लोग N by two, two A plus N minus one into D, S का मतलब सम ऑफ एन टर्म है ये। और यहाँ पर eight by two, two A, तो टू इंटू थ्री सिक्स हो जाएगा, plus eight minus one into D हमें कैलकुलेट करना है और ये दिया आपको वन नाइन्टी टू, ये फोर टाइम कर जाएगा तो one ninety two equal to four time of six plus seven D, six plus seven D. तो इससे मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। सिक्स प्लस सेवन डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन नाइन्टी टू बाई फोर, तो फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर एट जा थर्टी टू, तो ये फोर्टी एट आ गया value six plus seven D का। तो यहाँ पर आप देखेंगे six plus seven D equal to forty eight mean seven D equal to forty eight minus six equal to forty two, it is the value of seven D. तो डी का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर्टी टू अपॉन सेवन और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, तो डी की वैल्यू आपकी सिक्स आई। आइए अभी देखते हैं इसका टेंथ पार्ट, और टेंथ पार्ट में आपको दिया है एल का वैल्यू यानी ए एन का वैल्यू ट्वेंटी एट, एस का मतलब यानी कि सम ऑफ एन टर्म, तो ये वन फोर्टी फोर, और उन्होंने पूछा there are total nine term, N equal to दिया गया है नाइन और ए फाइंड करने को पूछा। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट फार्मूला लगा सकते हैं using S N equal to N by two A plus A N. S N को इसने यहाँ पे एस लिखा हुआ है, ध्यान रखें, इसलिए यहाँ पर मैं आपको समझा के चल रहा हूँ कि ज़रूर नहीं वो एस एन ही लिखे। देखिए जो पार्ट नाइन्थ था उसमें भी उसने एस लिखा है, जबकि एट्थ पार्ट में आप देखेंगे एस एन लिखा हुआ है। तो जो ए है ये आपको फाइंड करना है, और जो ए एन की वैल्यू है ये ए एन को उसने यहाँ पर एल लिखा है, तो एल का मतलब समझिएगा आप लोग ए एन, और यहाँ पर जो एस सिंपली दे रखा है इसका मतलब है आपका एस एन, ध्यान रखेंगे। तो ये एल हुआ, आपको फॉर्मूला याद आ गया होगा अभी। N equal to nine by two into S की वैल्यू वन फोर्टी फोर दे रखा है। आगे बढ़ते हैं, ए प्लस एल का वैल्यू ट्वेंटी एट, तो टू को मैं यहाँ मल्टीप्लाई करता हूँ, ये आपका टू हंड्रेड एटी एट हो जाएगा equal to nine into A plus twenty eight. तो, तो अभी नाइन से इसको कैंसिल करते हैं, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और ये आपका कितना हो जाएगा वन एट नाइन टू जा एटीन। तो आप देखेंगे ए प्लस ट्वेंटी एट की वैल्यू थर्टी टू आई, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, therefore A equal to thirty two minus twenty eight equal to four. तो स्टूडेंट यहाँ पर आपका ए का वैल्यू आया फोर। तो ये था आपका टेंथ पार्ट और ये क्वेश्चन नंबर थ्री। और आइए अभी क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। और फोर्थ क्वेश्चन में जो यहाँ पर आपसे पूछा गया है, ये दिया है how many terms of AP, how many terms of AP nine seventeen twenty five must be taken to give the sum of six three six. तो क्वेश्चन नंबर फोर में जो आपको एपी दिया है ये नाइन सेवनटीन ट्वेंटी फाइव और इसमें आपका जो एस एन का वैल्यू है ये सिक्स थर्टी सिक्स दिया है और एन आपको फाइंड करना है। तो here let N term give you sum six thirty six, तो एस एन की वैल्यू सिक्स थर्टी सिक्स हो जाएगी, एन की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। ए की वैल्यू आपको कितना दिया है नाइन, ये नाइन है देखो, और जो डी का वैल्यू है वो होगा seventeen minus nine equal to eight, और एस एन का फॉर्मूला लगाते हैं, एस एन का वैल्यू होगा N by two two A plus N minus one into D. यहाँ पर हमने ए प्लस एल वाला क्यों नहीं लगाया, क्योंकि मेरे पास एल नहीं है, लास्ट टर्म नहीं मालूम। तो यहाँ पे आएगा आपका एन बाई टू और टू ए का value nine plus N minus one into D का वैल्यू एट, ये वैल्यू सिक्स थर्टी सिक्स दिया है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर आएगा आपका एन बाई टू, यदि मैं यहाँ से टू कॉमन ले लूँ, देखो यहीं से एन बाई टू था ना, तो यहाँ से मैं यदि टू कॉमन ले आऊँ तो कितना आएगा nine plus N minus one into four हो जाएगा। ये यहाँ से टू कॉमन लिया, यहाँ से टू कॉमन लिया, ये टू बाहर आ गया, ये इससे कैंसिल हो गया, तो आएगा N into nine plus four N minus four, ये एन का मतलब नीचे से लंबा खींच देता हूँ इसकी लेग को, इक्वल टू सिक्स थर्टी सिक्स। अब लीजिए यहाँ पर कितना आएगा, तो ये आएगा आपका N into Nine plus four n minus four equal to six thirty six. मैंने रीराइट किया जैसे कोई गलती ना हो। और यहाँ पर four n plus five into n equal to six thirty six, तो four n square plus five n six thirty six और four n square plus five n minus six thirty six equal to ये होगा जीरो। अब मैं six thirty six into four को एक साथ लूँगा तो कितना आएगा आप देखिए, मल्टीप्लाई करके four into six twenty four, four three जा ये आपका होगा ट्वेल्व, ट्वेल्व और टू कितना हुआ फोर्टीन, फोर सिक्स जा twenty four, twenty four and one twenty five. आइए अब इसको फैक्टराइजेशन करते हैं। तो प्राइम फैक्टराइजेशन में देखिए टू से जब हम जाएगा तो ये जाएगा आपका टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू सेवन जा और टू टू जा, फिर से टू चलते हैं, टू सिक्स जा, फिर टू थ्री जा और टू सिक्स जा, टू से फिर जाएगा, ये आएगा थ्री वन एट, फिर टू से जा रहा है देखो, टू वन जा टू और टू ये आपका टेन हो गया, टू फाइव जा टेन और फिर आपका टू नाइन जा। अभी हम फिर आगे बढ़ते हैं, टू से टू से नहीं जाएगा अभी देखिए ये जा रहा आपका थ्री से, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन और थ्री थ्री जा। हमें लाना कितना डिफरेंस, फाइव लाना है पॉजिटिव, तो टू टू जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, ये फाइव आ गया देखो डिफरेंस, यहाँ तक का जब हम प्रोडक्ट करेंगे फोर्टी एट हो गया देखो, टू टू जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, तो ये हम फोर्टी एट है, ये फिफ्टीन हम फिफ्टी थ्री इसको प्लस लेंगे इसको माइनस लेंगे, डिफरेंस कितना हुआ आपका फाइव, तो हम लेंगे four n square plus fifty three n minus forty eight n minus six thirty six equal to ये होगा जीरो। फिर क्या होगा आपका, यहाँ पर हम फोर एन एन कॉमन लेंगे ओनली, तो ये आएगा आपका फोर एन प्लस फिफ्टी थ्री और माइनस फोर्टी एट में यहाँ हम कॉमन लेंगे आपका कितना, यहाँ पर इन दोनों में कॉमन लेंगे फोर एन लाने के लिए ट्वेल्व, तो ये होगा आपका फोर एन माइनस और इधर आपका fifty three equal to zero. तो आप देखें यहाँ पे एन की दो वैल्यू आएंगी, एक तो एन माइनस ट्वेल्व के साथ फैक्टर है और एक है four n plus fifty three.
प्लस में है, ये माइनस का कॉमन था ना, इक्वल टू जीरो। तो या तो एन माइनस ट्वेल्व की वैल्यू जीरो होगी इसको एक्सप्रेशन को जीरो बनाने के लिए, या फिर four n plus fifty three की वैल्यू जीरो होगी। It give you result n equal to twelve, it will give you result n equal to minus fifty three by four. और आपको पता है ये एक नेचुरल नंबर नहीं है, does not belong to set of natural number, तो इसका मतलब नॉट पॉसिबल, क्योंकि ये काउंटिंग नंबर होना चाहिए और ये काउंटिंग नंबर में नहीं आता। तो देयरफॉर एन की वैल्यू आई ट्वेल्व। तो यहाँ पर उसने एन ही पूछा था और एन की वैल्यू आपकी ट्वेल्व आई। ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर था। अभी क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। The first term of A P is five, the last term is forty five and sum is four hundred. Find the number of term and common difference. तो यहाँ पर आपको ए का वैल्यू दिया है, फर्स्ट टर्म मीन्स ए का वैल्यू दिया है। देखिए मैं बार बार लिखूंगा नहीं, यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ कि A equal to first term भी ए कॉमन डिफरेंस, वीडियो अंडरस्टूड है जो स्टैंडर्ड नोटेशन को यूज कर रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर ए की वैल्यू दी है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, ए की वैल्यू दी है यहाँ पर फाइव और लास्ट टर्म यानी कि ए एन की वैल्यू दी है फोर्टी फाइव और उसने एस एन सम दिया है एन टर्म्स का कितना, ये दिया है फोर हंड्रेड। तो मैं लिखूँगा लेट देर आर कितने टर्म है, N terms in A P. तो अभी क्या होगा, यहाँ पर हम लोग सबसे पहले करेंगे ए एन की value A plus N minus one into D से इक्वेट करेंगे इसको हम। तो ये वैल्यू आएगी आपकी forty five equal to five plus और एन माइनस वन, और देखो यहाँ पर डी भी मेरे पास नहीं है, बट ये वैल्यू फोर्टी आ जाएगी N minus one into D की। इक्वेशन नंबर वन रखिएगा। अभी हम लोग एस एन की वैल्यू निकालेंगे। नाउ एस एन की वैल्यू होगी N by two into two A plus N minus one into D. तो यहाँ पर क्या आएगा आपका वैल्यू आएगा N by two into two A, two into five plus और N minus one into D की वैल्यू आप यहाँ से रखिएगा, ये फोर्टी हो जाएगा। तो N by two into ten और फोर्टी फिफ्टी, इसे भी कैंसिल करिएगा ट्वेंटी फाइव, तो ये होगा आपका ट्वेंटी फाइव एन और एस एन की वैल्यू आपको फोर हंड्रेड दी है। देखो यहाँ से आपको एन मिलेगा four hundred divided by twenty five. तो इस फोर हंड्रेड को मैं फोर इंटू हंड्रेड लिख दूँ, four into hundred, twenty five four जा और फोर फोर जा सिक्सटीन, तो एन इक्वल टू सिक्सटीन आया। Now you know the value of N. और पूछा क्या है आपसे, मेरे ख्याल से उन्होंने नंबर ऑफ टर्म पूछा है और कॉमन डिफरेंस। तो कॉमन डिफरेंस के लिए अब यहाँ पे यूज करेंगे। सो फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन हम एन इक्वल टू सिक्सटीन कहाँ रखेंगे, इक्वेशन नंबर वन में रखेंगे, तो फोर्टी इक्वल टू कितना हो जाएगा, sixteen minus one into D, ये होगा fifteen D equal to forty, और इससे डी की वैल्यू आएगी कितनी भाई, डी आ जाएगा आपका फोर्टी अपॉन फिफ्टीन, और इसे जब कैंसिल करेंगे फाइव से तो फाइव थ्री जा फाइव एट जा, तो डी आया आपका, यहाँ देता हूँ D equal to eight by three. तो देखिए आपके पास दोनों वैल्यू आ गई हैं, एन की वैल्यू भी और डी की वैल्यू भी। अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, और यहाँ पर आपसे पूछा है, देखो the first and last term of A P are seventeen and three hundred and fifty, let there are N terms in A P. तो फिर लास्ट टर्म को क्या लिखूंगा मैं, ए एन लिखूंगा, वो थ्री फिफ्टी है, और फर्स्ट टर्म ए जो स्टैंडर्ड नोटेशन हम यूज कर रहे हैं that equal to seventeen. It is your question number six. फिर क्या दिया, if the common difference is nine, उन्होंने डी भी दिया है, this is nine, how many terms are there and what is their sum. तो आपको एन पूछा है और एस एन पूछा है, दो चीज़ें पूछी हैं। तो ए एन से तो मैं एन निकाल दूंगा। चलिए यूजिंग ए एन की वैल्यू क्या होगी, A plus N minus one into D, value substitute कीजिएगा थ्री फिफ्टी और ये आपका seventeen plus N minus one into D की वैल्यू नाइन दी हुई है देखो, तो three hundred and fifty minus seventeen equal to nine time of N minus one. तो यहाँ पर वैल्यू आ रही है आपकी, देखो कितनी आ रही है, इसे मैं लाता हूँ सेवन थ्री हो जाएगा और इधर आपका फोर बचा, ये भी थ्री हो जाएगा, थ्री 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 हो गया ये तो, और equal to nine time of N minus one. अब नाइन से इसको कैंसिल कीजिएगा तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और फिर नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो thirty seven equal to N minus one. तो एन की वैल्यू हो गई आपकी that plus one thirty eight. अब एन इक्वल टू थर्टी एट आप यूज करेंगे किसके लिए, एस एन निकालने के लिए। तो नाउ एस एन का फॉर्मूला हम लगाएंगे, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म है N by two into first term plus last term, या ए एन कह सकते हैं इसी चीज़ को, मैंने आपको बताया था यहाँ पर दोनों एक ही बात है। एन की वैल्यू कितनी हुई, एन की वैल्यू आपकी अभी आई थर्टी एट अपॉन टू, ए की वैल्यू सेवनटीन और ये वैल्यू है थ्री फिफ्टी। तो ये तो आपका नाइनटीन टाइम चला गया, नाइनटीन इंटू और सेवनटीन प्लस थ्री फिफ्टी कितना होगा, ये होगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन को नाइनटीन से मल्टीप्लाई करते हैं, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर सिक्सटी और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ये आपका थर्टी थ्री हो गया। और फिर सेवन होगा, सिक्स होगा और थ्री होगा, तो फिर ये हो गया आपका थ्री, इधर आपका सेवन, ये हो गया आपका नाइन और थ्री एंड थ्री सिक्स। तो ये वैल्यू आई आपकी देखो कितनी, सिक्स नाइन सेवन थ्री। तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। और अभी हम क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। यहाँ पर आपको दिया गया है जो डाटा है वो देखिए किस प्रकार दिया है। Find the sum of first twenty two terms of an AP which D has seven. यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, तो डी इक्वल टू यहाँ पर सेवन दिया हुआ है एंड ए ट्वेंटी टू की वैल्यू दी हुई है, that's equal to one forty nine. आपसे पूछा है S twenty two, sum of twenty two terms and बस इतना दिया, find the sum of first twenty two terms of A P with D equal to seven and twenty two term one forty nine. Okay, तो ये हमें कैलकुलेट करना है। तो मैं जब ए ट्वेंटी टू का फार्मूला लगाऊंगा तो यहाँ से आपको मिल जाएगा ए और ए और एल, एल आपके पास है A twenty two, S twenty two मिल जाएगा। एन के लिए हमारे पास ट्वेंटी टू है। आइए देखते हैं। तो यहाँ पर आइए यूज करते हैं A N equal to A plus N minus one into D. तो ए ट्वेंटी टू हो जाएगा A plus twenty two minus one into D. तो ए की वैल्यू हमें नहीं मालूम, twenty two minus one twenty one, D की value seven, A twenty two one forty nine, तो one forty nine equal to A plus और ये होगा सेवन वन जा सेवन और ये वन फोर्टी सेवन। इसको मैं सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, तो one forty nine minus one forty seven equal to A. तो यहाँ से आपको ए मिल जाता है और ए की वैल्यू आती है टू। अब ए की वैल्यू टू को मैं यहाँ यूज करता हूँ, तो एस एन का फार्मूला होता है देखो N by two A plus A N. तो एस ट्वेंटी टू के लिए क्या लिखूंगा मैं, twenty two by two, N equal to twenty two रख रहा हूँ just, A plus A twenty two. अब यहाँ पर इलेवन हो जाएगा, ये कैंसिल होकर के इलेवन हो गया, और इधर आप देखेंगे तो ये आएगा ए और इसका वैल्यू हो गया टू और ये है वन फोर्टी नाइन, तो ये होगा eleven time of one fifty one, तो ये आएगा one five one one five one, तो सिक्स सिक्स वन, तो ये आएगा वन सिक्स सिक्स वन। तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। अभी क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा।
और यहाँ पर आपको दिया find the sum of first 51 terms of AP whose second and third term are 14 and 18 respectively. तो S fifty one, question number 8, S fifty one हमें निकालना है और जो दिया है वो है सेकंड एंड थर्ड टर्म। तो ए टू दिया हुआ है उन्होंने 14 एंड ए थ्री दिया हुआ है 18। चलिए तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एंड अब यहाँ पर देखिए ए टू का मतलब लेट, uh, कॉमन डिफरेंस भी डी, फर्स्ट टर्म भी ए, अंडरस्टूड है। लेट, uh, फर्स्ट टर्म क्या होगा ए एंड कॉमन डिफरेंस, तो स्टैंडर्ड नोटेशन मैं मान के चल रहा हूँ। तो A plus second term A plus D that is 14 और ये A plus three minus one two यानी A plus two D that is 18। Equation number 1 and 2 क्या करेंगे, 2 में से हम लोग 1 को सब्ट्रैक्ट करते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर ए प्लस डी की वैल्यू 14 और ए प्लस टू डी की वैल्यू 18। तो इक्वेशन नंबर 2 को जब आप देखेंगे यहाँ पर हम लिख सकते हैं A plus D plus D और ए प्लस डी की वैल्यू कितनी है 14, तो इसको हम लोग 14 लिखेंगे प्लस डी कितनी वैल्यू थी ये 18, तो यहाँ पर आपको डी की वैल्यू आ जाएगी 4। अब डी की वैल्यू आपके पास 4 है, इक्वेशन नंबर हम कहाँ रखेंगे 1 में रख देंगे, फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1। तो A plus four equal to fourteen, तो ए की वैल्यू आ गई आपकी 10। तो आपके पास देखिए ए और डी दोनों की वैल्यू आ गई। अभी हम लोग यूज करेंगे एस एन का फार्मूला, तो एस एन की value N by two into two A plus N minus one into D होती है। तो ये वैल्यू होगी आपकी एस फिफ्टी वन के लिए, एस फिफ्टी वन जो उन्होंने पूछा है, तो ये होगा fifty one by two, two A, two A का मतलब ए की वैल्यू कितनी थी हमारी, ये देखिए 10, तो टू ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी 20 प्लस अब fifty one minus one fifty, और डी की वैल्यू कितनी थी 4। तो चलिए देखते हैं इसको, ये फिफ्टी वन इंटू, आइए यहाँ पर देखते हैं, ये 200 और 20, तो 220 हो गया, और जब 2 से कैंसिल करेंगे तो ये हो गया 110। अब 110, 51 इंटू 110, तो ये वैल्यू होगी आपकी, देखो, अ, फाइव इलेवन से करता हूँ तो ये होगा आपका five one five one, one six five, तो 561 और 0 को आगे बढ़ा देते हैं, तो ये वैल्यू होगी आपकी 5610। तो इस तरह से आपको S A therefore S fifty one equal to five six one zero ये वैल्यू मिल गई फॉर क्वेश्चन नंबर 8। अभी क्वेश्चन नंबर 9 देखिएगा।
यहाँ पर आपसे पूछा गया है if the sum of first seven terms of an AP is 59, question number 9 आपको दिया है S seven and that equal to 59 and that of 17 term 289 और एस ऑफ 17 ये दिया हुआ कितना 289। Find the sum of n terms, तो आपको एन टर्म का सम पूछा है। तो let first term be a and common difference be d. चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले आपका according to question S seven equal to forty nine and S seventeen equal to two eighty nine. तो हम लोग लगाते हैं, ये होगा एस सेवन की वैल्यू कितनी होगी, seven by two, two a plus seven minus one six d equal to forty nine, seven seven जा फोर्टी नाइन, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टीन हो जाएगा, यानी two a plus six d equal to fourteen, two common ले लेता हूँ, a plus three d equal to fourteen, ये आपका सेवन टाइम, यानी ए प्लस थ्री डी की वैल्यू आ गई आपकी सेवन। पहली इक्वेशन तो देखो ये बनी। इधर देखते हैं, implies seventeen by two into two a plus seventeen minus one sixteen d equal to two eighty nine. इधर देखेंगे तो आप देखें सेवनटीन से हम सेवनटीन कैंसिल करेंगे और जो वन बाई टू है इसमें जब मैं टू कॉमन निकाल लूँ यहाँ पर तो ए प्लस एट डी हो जाएगा इक्वल टू सेवनटीन, ये कैंसिल हो गया तो आपका आएगा a plus eight d equal to seventeen, equation number two. अब आपके पास जो है ये किसकी वैल्यू है, ए प्लस एट डी और ए प्लस थ्री डी की। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर देखिए, ए प्लस एट डी इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, तो a plus eight d equal to seventeen हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं इसमें से इक्वेशन नंबर टू को, तो ये आपका कैंसिल हो जाएगा। इधर हमारा मिलेगा माइनस के फाइव डी, इधर मिलेगा आपको माइनस के टेन, तो यहाँ पर डी की वैल्यू आ गई टू, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। अब डी की वैल्यू टू आपके पास है, ए की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। ए की वैल्यू निकालने के लिए हम इक्वेशन नंबर वन में रख दें फिर से, तो फ्रॉम वन अगेन, तो ए प्लस और टू थ्री जा six equal to seven implies a की वैल्यू आ गई कितनी वन। अब आपके पास ए और डी दोनों हैं तो आप एस एन निकाल सकते हैं। देयरफॉर एस एन की वैल्यू होगी n by two, two a plus n minus one into d. Substitute करते हैं, n by two, two, a की वैल्यू टू वन जा टू, टू ही रह गया, plus n minus one into d की वैल्यू कितनी है टू। चलिए चेक करते हैं, तो एन बाई टू और ये होगा two plus two n minus two, two two cancel, तो अंदर सिर्फ टू एन बचा, टू एन से टू को हम मल्टीप्लाई ऐड कर रहे हैं, कैंसिल कर देंगे, टू एन बाई टू कितना हो जाएगा एन, और वो एन एन के साथ मल्टीप्लाई क्या होगा एन स्क्वायर, तो एस एन की वैल्यू आपके आई N square. तो अभी क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, और टेंथ क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दिया गया है कि show that A one, A two, A three dot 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 A N form an A P where A N is defined as below. यहाँ पर दो तरह से आपको दिया गया है, देखो। तो यहाँ पर आप देखिए आपको दिया है ए एन, पहला पार्ट के अंदर ए एन की वैल्यू दी है थ्री प्लस फोर एन, और जो दूसरा पार्ट है इसमें दिया है ए एन का value nine minus five N. उन्होंने बोला also find the sum of the first fifteen term in each case. Okay, जरा देखिए यहाँ पर मैं पुट करता हूँ N equal to one two three इस तरह से, यहाँ भी पुट करते हैं हम लोग N equal to one two three इस तरह से आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर देखिए पहले वाले केस में लेता हूँ, ये थ्री प्लस फोर एन दिया हुआ है आपको ए एन की वैल्यू। तो पहले जब वन रखेंगे तो ए वन की वैल्यू कितनी होगी एन इक्वल टू वन रखने पर, थ्री प्लस फोर वन या फोर सेवन, ये आएगा three plus four into one that's equal to seven. A two की वैल्यू देखो, ये आएगा three plus four into two eleven. फिर ए थ्री की वैल्यू चेक करते हैं, three plus four into N की वैल्यू थ्री, ये आपका फिफ्टीन हो जाएगा। देयरफॉर सीक्वेंस क्या होगी, सीक्वेंस will be, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये आपका सीक्वेंस बनेगा सेवन इलेवन फिफ्टीन, और आप देखेंगे ए पी बनेगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पर A two minus A one की वैल्यू क्या है eleven minus seven equal to four, और A three minus A two की वैल्यू क्या है that is fifteen minus eleven equal to four. तो since difference is same therefore it is an A P. Now D कितना है आपका फोर और ए कितना है सेवन। ये दोनों वैल्यू को लेकर के आपको क्या निकालना है, sum of first fifteen term. Therefore using S N equal to N by two two A plus N minus one into D. तो कितना हो जाएगा ये वैल्यू, ये fifteen by two two A की वैल्यू सेवन, सेवन टू जा fourteen plus fifteen minus one fourteen into D की वैल्यू फोर। तो ये आएगा आपका फिफ्टीन बाई टू इंटू और ये फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स और ये आपका हो जाएगा कितना सेवेंटी। तो टू से कैंसिल करेंगे थर्टी फाइव और ये वैल्यू आएगी आपकी फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव और सेवन कैरी ऑन हो जाएगा। अब फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और सेवन ये फिफ्टी टू हो जाएगा। तो आएगा five two five S fifteen, S fifteen की वैल्यू फाइव टू फाइव। और अभी आप लोग इसका सेकंड पार्ट भी दिया हुआ है, बल्कि इसे भी देखेंगे ये कितना दिया है, ये दिया है Nine minus five n, nine minus five n. तो चलिए एन की वैल्यू रखने पर हमें ए वन की वैल्यू क्या मिलेगी, ये नाइन माइनस फाइव फोर, फिर ए टू की वैल्यू कितनी होगी, कैसे लिखेंगे देखो इसको, nine into nine minus five into one that's equal to four, फिर nine minus five into two कितना होगा माइनस वन, ये कितना हो जाएगा आपका nine minus five into three, तो ये कितना हो जाएगा आपका माइनस सिक्स, फिफ्टीन हो जाएगा माइनस का तो माइनस सिक्स। तो सीक्वेंस क्या होगी, सीक्वेंस will be ये four minus one minus six and so on. तो आप यहाँ देखेंगे here A two minus A one की वैल्यू क्या होगी, minus one minus four equal to minus five, और जो A three minus A two होगा ये कितना होगा minus six minus minus plus one हो जाएगा इक्वल टू माइनस फाइव। तो कॉमन डिफरेंस आपका दिखाई दे रहा है यहाँ पर, तो डी की वैल्यू होगी आपकी माइनस फाइव और ए की वैल्यू तो क्लियर है आपकी that is फोर, तो ए इक्वल टू फोर। अब आपको एच फिफ्टीन निकालना है, तो डायरेक्ट फार्मूला, फार्मूला तो ये रहा आपका, तो ये कितना हो जाएगा fifteen by two, two A यानी कि एट हो जाएगा, plus fifteen minus one fourteen हो जाएगा, और डी की value minus five. Fifteen by two, मैं यहाँ से टू कॉमन लेता हूँ अंदर से, यहाँ पे फोर बचेगा और यहाँ पे आपका सेवन बचेगा इंटू माइनस फाइव, ये से कैंसिल हो जाएगा, तो फिफ्टीन इंटू अंदर क्या आएगा देखो फोर और माइनस के थर्टी फाइव, तो ये होगा फिफ्टीन इंटू माइनस के थर्टी वन, तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन वन जा fifteen, one carry one fifteen forty five, और फोर्टी फाइव और वन फोर्टी सिक्स, और ये वैल्यू माइनस की आएगी, तो एच फिफ्टीन की वैल्यू इस केस में कितनी आई फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव, तो five two five and four hundred sixty five और नेगेटिव का। आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं, और यहाँ पर आपको मिलेगा if the sum of first n term of AP is four n minus n square, what is the first term, that is S one. Obviously one term का सम तो फर्स्ट टर्म ही होगा। What is sum of first two terms, what is second term, similarly find third term, tenth term and nth terms. चलिए ट्राई करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन आपको एस एन दिया हुआ है, देखिए ये दिया है four n minus n square, n के लिए मैं लंबी नेक कर देता हूँ, और ओके फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे एन टर्म तक जाना है। तो यहाँ पर एस वन की वैल्यू कितनी है, put n equal to one two three रखते जाएंगे तो फिर तो एस वन की वैल्यू होगी देखो four into one minus one का स्क्वायर, तो four minus one equal to three. अब एस टू ट्राई कीजिएगा, ये four into two minus two का स्क्वायर तो होगा एट माइनस फोर, ये आपका फोर हो गया।
फोर टू जा एट और टू टू जा फोर, तो एट माइनस फोर फोर, यहाँ पे फोर वन जा फोर और minus one that is three. अब एस थ्री की ट्राई करिएगा, देखो four into three minus three का स्क्वायर, ये होगा ट्वेल्व और ट्वेल्व माइनस थ्री, थ्री जा नाइन, तो ये होगा आपका इक्वल टू थ्री। और अभी आप एस फोर ट्राई करेंगे, ये होगा फोर। अब आप एक चीज़ देखिए, यहाँ पर उन्होंने पूछा है आपसे ए वन, ये इक्वल टू एस वन के होगा, दैट इक्वल टू थ्री। अब मैं ए टू ट्राई करता हूँ, sum of first two term, A two S two क्या है, sum of first two term यानी A one plus A two minus S one का मतलब सम ऑफ फर्स्ट टर्म यानी S two minus S one यदि मैं करूँ तो आपको ए टू मिलेगा, तो that is S two minus S one. S two की वैल्यू कितनी है आपकी फोर माइनस एस वन की value three, that's equal to one. अभी आप ए थ्री ट्राई करेंगे, देखो इसी तरह से क्या होगा, एस थ्री थ्री टर्म का सम माइनस टू टर्म का सम यानी कि एस टू कितना होगा three minus four minus one. और इस तरह से उसने बोला है किसकी वैल्यू निकालने के लिए, थर्ड टर्म के बाद एस टेन, तो यहाँ से मुझे आपकी सीक्वेंस मिल जाएगी। जरा देखिए, therefore sequence will be, sequence will be क्या होगा, थ्री वन माइनस वन, इस तरह से सीक्वेंस जा रही है। हियर ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू होगी थ्री और डी की वैल्यू कितनी है वन माइनस थ्री टू, और देखो यहाँ पे देखो माइनस वन, ये वन माइनस थ्री करने माइनस टू आएगा और minus one minus one minus two यानी कि ए पी है, और ए पी है तो इसको बिल्कुल ठीक से डील कर सकते हैं, तो ए की वैल्यू कितनी होगी माइनस टू। अब आप ए टेन निकाल सकते हैं, A plus ten minus one into D that's equal to one plus A की वैल्यू कितनी three, three plus ten minus one nine और डी की वैल्यू माइनस टू, तो ये वैल्यू होगी माइनस एटीन प्लस थ्री, तो माइनस का फिफ्टीन। इसी तरह आप ए एन ट्राई कर सकते हैं, A plus N minus one into D, A की value three plus N minus one और डी की वैल्यू कितनी आई थी आपकी माइनस टू, तो माइनस टू को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये वैल्यू आएगी आपकी three minus two N plus two, तो ये होगा फाइव माइनस टू एन, तो ये आपका ए एन का वैल्यू। तो स्टूडेंट इस तरह आप देखेंगे ए टेन का वैल्यू हुआ माइनस फिफ्टीन, ए वन का वैल्यू थ्री, ए टू का वैल्यू वन, ए थ्री का वैल्यू माइनस वन, जो भी क्वेश्चन पूछे थे हमने सभी बताए हैं आपको, और ये आपका ए एन का वैल्यू। तो इस तरह ये क्वेश्चन इलेवन था। और आइए अभी देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। और जैसा कि यहाँ पे दिया गया है, देखिए Find the sum of first 40 positive integer divisible by 6. Question number 12. First 40 positive integer divisible by 6, तो ये होगा 6 से डिविजिबल पहला इंटीजर क्या होगा, ये 6 होगा, नेक्स्ट आपका 12 होगा, नेक्स्ट 18 होगा। कितने जाने हैं, 40 टर्म्स। तो हमें इनका सम निकालना है। Find the sum of first 40 positive integer. Okay, here A का वैल्यू कितना हो जाएगा, देखो 6, और डी का वैल्यू कितना होगा, ये भी आपका 12 माइनस 6 बोले तो 6 हो जाएगा। अब हमें एन कितना, ये भी दे दिया उन्होंने, एन इक्वल टू 40, तो एस एन यूज करेंगे हम लोग, n by two, two A plus n minus one into D, तो देयरफॉर एस फोर्टी हो जाएगा forty by two twice of six plus forty minus one into D कितना आपका, ये भी आपका 6 है, तो दैट्स इक्वल टू 20 इंटू और ये कितना होगा 12, और ये 40 माइनस 1, तो फोर सिक्स यदि मैं कॉमन ले लूँ बाहर, यहाँ पर देखिए 6 यदि मैं कॉमन ले तो 2 प्लस फोर्टी माइनस वन, तो कितना हो जाएगा ये 41 हो जाएगा, तो 20 इंटू सिक्स इंटू फोर्टी वन। जब मैं 41 को मल्टीप्लाई करूँगा किससे, 6 से, तो ये कितना हो जाएगा सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेंटी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, और यहाँ पर मल्टीप्लाई बाई 20 है अभी ये, तो ये हो जाएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू फोर जा एट, तो ये नाइन हो जाएगा, और टू टू जा फोर, और जीरो को आगे बढ़ा दीजिए, तो ये वैल्यू आएगी आपकी 4920। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 12। और अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर 13 देखेंगे। जैसा कि क्वेश्चन नंबर 30 में आपको दिया गया है, ये आपका क्वेश्चन नंबर 13, और यहाँ पर दिया आपको find the sum of first 15 multiple of 8। First, uh, 8 multiple of 15, यहाँ पे 8 हो जाएगा पहले, तो फिर इसके बाद 16, नेक्स्ट फिर 8 ऐड कीजिए 24, तो ये आपका एपी हुआ। और यहाँ पर आप देखेंगे ए का वैल्यू जो है ये आपका 8 है, और डी की वैल्यू जब देखेंगे तो 16 माइनस 8, ये भी आपका 8 आ गया, और एन की वैल्यू उन्होंने 15 दी है। मल्टीपल ऑफ 8 बोलो या नंबर डिविजल बाई 8 बोलो, एक ही बात है। अभी क्या करेंगे आप लोग, यहाँ पर एस एन का फॉर्मूला लगाएंगे जो कि होता है N by two, two A plus N minus one into D, तो ये हो जाएगा fifteen by two into twice of eight plus fifteen minus one into D की वैल्यू भी आपकी एट है। अभी मैं यहाँ पर एट बाहर ले लेता हूँ, तो fifteen into eight divided by two और ये हो जाएगा आपका two plus fifteen minus one, तो ये आपका फोर और फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी और इधर आपका आएगा सिक्सटीन, तो ये होगा आपका नाइन और सिक्सटीन नाइन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स और जीरो लगा दो, ये आपका नाइन हंड्रेड एंड सिक्सटी आएगा। आइए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन होगा और क्वेश्चन फोर्टीन में आपको दिया गया है find the sum of the odd numbers between zero and fifty. तो जीरो एंड फिफ्टी के बीच में ओड नंबर्स देखने हैं। Find the sum of odd numbers between zero and fifty. तो देखिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है ये, और ये नंबर हो गया आपको वन, फिर टू आपका इवन हो गया, थ्री फोर इवन हो गया, फाइव, तो ये आपके ओड नंबर्स रहेंगे, फिर सेवन होगा और इस तरह से आपका लास्ट नंबर होगा फोर्टी नाइन। तो these are the odd number between zero and fifty. तो पहले देखते हैं कितने नंबर हैं। लेट पहले ध्यान देख चेक करते हैं। Here A equal to one and D equal to three minus one equal to two. Let there are n numbers between, okay छोड़ दीजिए ऐसे इन ए पी, इस ए पी में आपके पास एन नंबर है टोटल। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, therefore A N equal to A plus N minus one into D का जब हम लगाएंगे आप लोग तो ए एन की वैल्यू फोर्टी नाइन हो जाएगी और ये one plus N minus one into D की value two, that's equal to one plus two N minus one two हो जाएगा। तो फोर्टी नाइन इक्वल टू हो जाएगा टू एन माइनस वन और implies two N equal to fifty और N equal to fifty by two, that's equal to twenty five. तो आप देखेंगे यहाँ पर कि जो एन की वैल्यू है ये आपका ट्वेंटी फाइव, तो टोटल ट्वेंटी फाइव हमारे पास टोटल टर्म है। और अब आप लोग एस एन का फार्मूला लगाएंगे, S N equal to N by two, two A plus N minus one into D. आइए वाली सब्स्टिट्यूट करते हैं, it will be twenty five by two, two और ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पर one plus twenty five minus one into D की वैल्यू है टू। तो देखिए यदि हम यहाँ से ट्वेंटी फाइव बाई टू में टू कॉमन ले लें ब्रैकेट से, तो यहाँ आएगा one plus twenty five minus one, तो ये वन वन कैंसिल हो जाएगा और ये टू टू बाहर कैंसिल हो जाएगा, तो ये ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव और ये होता है आपका सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो सभी जो ओड नंबर्स हैं बिटवीन जीरो एंड फिफ्टी और फिफ्टी, यहाँ पर इनका सम जो होगा वो सिक्स ट्वेंटी फाइव होगा। और अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
तो क्वेश्चन फिफ्टींथ में आपसे पूछा गया है एक कॉन्ट्रैक्ट, ये देखिए एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है। A contract on construction job specify a penalty for delay of completion beyond a certain date of date as follows: rupees 200 for first day, 250 for second day, 300 for third day, etcetera. The penalty for each succeeding day being 50 more than that of the preceding day. How much money the contractor has to pay as penalty if has delayed the work for 30 days? तो देखिए यहाँ पर इन्होंने दिया है जो पेनल्टी है ये फॉर फर्स्ट डे ये इन्होंने दी है 200 और फॉर सेकंड डे कितना दिया है, ये दिया है इन्होंने 250 एंड फॉर थर्ड डे दिया है 300 and so on. So sequence will be ये हो जाएगा आपका 200, 250, 300 एंड सो ऑन। अब उन्होंने बोला है कि 200 से स्टार्ट किया, ओके 30 डेज के लिए बताओ कुल कितना पेनल्टी भरना पड़ेगा। तो here एन इक्वल टू हो जाएगा 30 और ए का वैल्यू कितना है 200 और डी का वैल्यू हो जाएगा 250 माइनस 200 इक्वल टू 50। देखिए यहाँ पर ए पी है, इन सभी का कॉमन डिफरेंस जो है वो सेम है। तो यूजिंग हमें टोटल निकालना है, so using S N equal to N by two two A plus N minus one into D, हमें मिलेगा एस थर्टी की value that will be thirty by two और ये two into two hundred four hundred plus N minus one यानी थर्टी माइनस वन ट्वेंटी नाइन और डी का वैल्यू है आपका फिफ्टी यहाँ पर। तो देखिए ये होगा आपका थर्टी बाई टू, ये तो फिफ्टीन हो गया बाहर ही फिफ्टीन और यहाँ पर फोर हंड्रेड प्लस और इसे देखिए कितना बनता है, ये होगा आपका फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव और फाइव टू जा टेन, तो ये फोर्टीन हो जाएगा और ये जीरो आगे बढ़ा दिया हमने और ये हो जाएगा फिफ्टीन इंटू ये होगा वन एट फाइव ज़ीरो और जब प्रोडक्ट देखते हैं ये आपका फिफ्टीन जीरो जीरो और फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव कैरी ऑन हुआ आपका सेवन और फिफ्टीन एट जा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी सेवन हो जाएगा ये और ट्वेल्व हुआ और ये आपका फिफ्टीन और ट्वेल्व ये ट्वेंटी सेवन, तो ये वैल्यू आती है आपकी two seven seven five zero. Therefore total penalty ये हो जाएगी रुपीज़ 27750। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 15 था। अभी हम सिक्सटीन क्वेश्चन देखेंगे और जो क्वेश्चन 16 है ये भी आपका एप्लीकेशन ऑफ एपी पर है दिया गया है। आइए देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ पर आपसे पूछा है A sum of 700 is to be used to give 7 cash prize to student of a, a school for their overall academic performance. If each prize is rupees 20 less than the preceding prize, find the value of each of the prizes. ठीक है, तो, तो देखिए यहाँ लेंगे आप let first prize be x या ए ले लेता हूँ। हेयर डी की वैल्यू कितनी है, माइनस ट्वेंटी, हर नेक्स्ट प्राइज पहले से ट्वेंटी रुपीज़ कम है। और टोटल प्राइस कितने हैं, सेवन, और एस सेवन की वैल्यू दी है आपको सेवन हंड्रेड। अब हमें हर एक प्राइस की वैल्यू बतानी है। तो आप देखिए यहाँ पर क्यों ए पी बनेगा, वो आएगा आपका ए, ए माइनस ट्वेंटी, फिर ए माइनस, हम ए प्लस डी कहें तो, क्योंकि डी इक्वल टू माइनस ट्वेंटी अपने आप ही आ जाएगा, A plus D, A plus two D, इस तरह से आपकी ये ए पी बनेगी। और अभी आप देखें यहाँ पर एस सेवन हमें दिया हुआ है, तो एस सेवन की value seven by two, twice of A plus seven minus one into D, तो ये आपका हो जाएगा seven by two into two A, A तो हमें निकालना है, प्लस सेवन माइनस वन सिक्स, और डी की वैल्यू कितनी थी आपकी, ये माइनस ट्वेंटी थी, और ये आपका था आपका सेवन हंड्रेड। तो देखिए ये आपका सेवन वन जा सेवन और ये हंड्रेड, इसको मैं इधर ले आता हूँ तो ये टू हंड्रेड हो जाएगा। और अभी टू ए प्लस, और ये कितना हो जाएगा आपका, ट्वेंटी सिक्स या वन ट्वेंटी, तो माइनस के वन ट्वेंटी हो जाएगा। मैं इसको भी लेफ्ट में ले आता हूँ, implies two hundred plus one twenty equal to two A, तो ये कितना हुआ आपका three hundred twenty equal to two A, तो ए की वैल्यू आई आपकी वन सिक्सटी। अब जो आपका फर्स्ट प्राइज है वो वन सिक्सटी है, तो बाकी के प्राइस जो कितने होंगे उन्हें देखते हैं यहाँ पर। तो आइए मैं यहाँ पर बताता हूँ आपको। जो फर्स्ट प्राइज है ये वन सिक्सटी है, जो सेकंड प्राइज है इससे सिक्स, ट्वेंटी रुपीज़ लेस है, तो ये आपका वन फोर्टी रुपीज़ हो जाएगा।
जो थर्ड प्राइज़ है ये रुपीज़ वन ट्वेंटी हो जाएगा। फोर्थ प्राइज़ जो है आपका रुपीज़ हंड्रेड हो जाएगा। फिफ्थ प्राइज़ को हमने रुपीज़ कितना रखा, एट्टी, और इस तरह आपका सिक्स्थ प्राइज़ जो है ये आपका हो जाएगा सिक्सटी रुपीज़, और जो लास्ट सेवन्थ प्राइज़ है ये होगा रुपीज़ फोर्टी। आप यहाँ पर चेक के लिए देख सकते हैं, यदि आप इन सबको सम करके देखेंगे तो ये सेवन हंड्रेड रुपीज़ आएगा। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन था और अभी हम सेवनटीन क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ दिया है, in a school student thought of planting trees in and around the school to reduce air pollution. It was decided that, uh, the number of trees that each section of a, each class will plant will be the same as the class in which they are studying. For example, a section of class 1 will plant, uh, one tree, section of class, uh, 2 will plant 2, and, uh, section of class 3 will plant 3 trees and so on till class 12. There are 3 sections of each class. How many trees will be planted by the students? आइए आप देखेंगे हमारे पास है जो डेटा दिया है उन्होंने, इसमें 12 क्लासेस हैं स्कूल में, और पहली क्लास के एक सेक्शन को एक ट्री प्लांट करना है, लेकिन as there are 3 sections in each class, therefore number of trees planted by class 1 equal to कितना हो जाएगा, 1 into 3 that equal to 3. Number of tree planted by class 2 ये 2 into 3 that equal to 6. Number of tree planted by class 3 ये कितना हो जाएगा, 3 into 3 that equal to 9. Number of tree plant, uh, planted by class कितना 4, तो ये कितना हो जाएगा आपका 4 into 3 that equal to 12. और इस तरह चलते चलते आप कहाँ तक जाएंगे, number of tree planted by class 12, तो ये 4 into 12 equal to 48. Therefore sequence क्या बनेगी, sequence will be 3 6 9 12, इससे चलते लास्ट में आपका 48, जो ट्वेल्थ क्लास है 48 ट्री प्लांट करेगी। अब हमें उन्होंने यहाँ पर पूछा है how many tree will be planted by the students total, तो हमें इसका सम पूछा है। तो हेयर आप देखते हैं 6 माइनस 3 इक्वल टू 9 माइनस 6, ये कॉमन डिफरेंस सेम है, that equal to 3। तो देयरफॉर डी की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पर 3, ए की वैल्यू कितनी है 3, तो As A equal to three and D equal to three, comma लगा देते हैं, एंड एन कितना है यहाँ पर ट्वेल्व, देयरफॉर एस ट्वेल्व कितना हो जाएगा, एस एन का फार्मूला ट्वेल्व बाई टू, यहाँ पर देखो दिया हुआ है हमने, यहाँ पर S N equal to N by two, two A plus N minus one into D, तो यहाँ भी क्या होगा N by two, two A plus N minus one into D कितना है थ्री, तो ये होगा आपका सिक्स इंटू और यहाँ आएगा सिक्स प्लस इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, इसको आप लिख सकते हैं सिक्स इंटू ये कितना हो जाएगा थर्टी नाइन, और जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा आपका सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर और सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन और फाइव ये ट्वेंटी थ्री, तो total two hundred and thirty four trees होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अभी हम लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। ओ ये सिक्सटीन नहीं है भाई, ये हमने चेंज नहीं किया था तो सिक्सटीन रह के चला गया, ये आपका सेवनटीन है, यहाँ सिक्सटीन में अब देखा भी लिखा हुआ था ऑलरेडी, तो ये आपका एटीन्थ क्वेश्चन है। तो हाँ ये आपका एटीन्थ क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आपको दिया है spiral is made up of successive semi circles with centre alternately at A and B, starting with centre at A of radii zero point five centimetre, फिर वन सेंटीमीटर, फिर वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, फिर two centimetre, as shown in figure. What is the total length of such a spiral made up of three, uh, thirteen consecutive semi circles? तो यहाँ पर ए और बी देखिए दो पॉइंट दिए उन्होंने, और उन्होंने जो रेडियस दी है वो पहले आपको यहाँ दिया, थोड़ा नज़दीक में दिखा रखा है। तो पहली जो रेडियस है ये उन्होंने दिया है ए को सेंटर मान के आपका पॉइंट फाइव, इसके बीच का डिस्टेंस जो है जीरो पॉइंट फाइव है। तो ए को हमने सेंटर लिया, तो ए बी के बीच में पॉइंट फाइव डिस्टेंस है, तो ये पॉइंट फाइव तो होते हुए सर्कल ऐसे चला, यहाँ आया सेमी सर्कल। तो इसका लेंथ कितना होगा, तो पहले वाला आप जाके देखेंगे तो यहाँ पर आर वन की वैल्यू दी है आपको जीरो पॉइंट फाइव, और देयरफॉर एल वन जो मैं इसका लेंथ निकालूंगा, इसको मैं एल वन नाम दे रहा हूँ, तो ये होगा half of L one equal to, यहाँ पर ये होगा half of the two pi R, two pi R is nothing but complete circumference, और यहाँ पे सेमी सर्कल हम उसका आधा ले रहे हैं, टू टू गेट कैंसिल, तो आर वन की वैल्यू कितनी है यहाँ पर देखो टू पाई आर वन में आर वन की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव, तो आप लिखें जीरो पॉइंट फाइव पाई, ये एल वन की वैल्यू हुई। अब जो दूसरे वाला है उसके लिए उन्होंने बोला यहाँ से आगे जो यहाँ मैं दिखा रहा हूँ, पहचान के देखो डॉटेड दिखा रहा हूँ, तो उसकी जो रेडियस है वो है आपकी वन। तो देखो ध्यान से देखो, ये आपका यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो गया, वन सेंटीमीटर। तो फिर यहाँ से इधर भी यहाँ वन सेंटीमीटर आगे गया, और इसका लेंथ मान लो एल टू है, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। तो फिर एल टू की वैल्यू कितनी होगी, similarly L two equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा one by two, two pi R two, two two cancel, और यहाँ पर are to की वैल्यू कितनी है, जीरो पॉइंट वन, वन है यहाँ पे, are to की वैल्यू वन दे रखी है आपको, फिर से करता हूँ, तो ये L two equal to half of two pi R two, और टू टू कैंसिल, ये आएगा पाई are to हो जाएगा। और आप देखें यहाँ पे are to की वैल्यू कितनी है, ये आपको दी हुई है उन्होंने, इधर ही दे रखी है आपको वन सेंटीमीटर, तो that's equal to one into pi. इसी तरह एल थ्री की वैल्यू कितनी होगी, one by two of two pi R three, और टू कैंसिल करेंगे तो पाई आर थ्री, आर थ्री की वैल्यू दे रखी है उन्होंने, देखो फिर से वन पॉइंट फाइव, तो that's equal to one point five pi. Therefore sequence क्या बनेगी, देयरफॉर सीक्वेंस will be, ये होगा जीरो पॉइंट फाइव पाई, नेक्स्ट होगा आपका वन पाई, नेक्स्ट होगा वन पॉइंट फाइव पाई, अंडरस्टूड है, नेक्स्ट वाला टू पाई आ जाएगा। इस तरह आपको कितने टोटल दिए हैं उन्होंने, यहाँ दिया है थर्टीन कॉन्जिक्यूटिव सेमी सर्कल, तो यहाँ पे थर्टीन टर्म्स होंगे, ठीक है। उन्होंने पूछा टोटल लेंथ, इससे आगे फिर उससे आगे फिर उससे आगे, टोटल लेंथ कितनी होगी। तो टोटल लेंथ के लिए हम लोग यहाँ पर देखो पहले चेक करते हैं कि क्या डिफरेंस सेम है, बिल्कुल ये one minus point five point five हो जाएगा, one point five minus one point five हो जाएगा, टू माइनस जब आप लोग वन पॉइंट फाइव में फिर से आ जाएगा तो आपको पॉइंट फाइव पाई यहाँ पे आ रहा है। तो इससे पहले मैं एक चीज़ करता हूँ, therefore total length, therefore total length कितनी हो जाएगी, देखो यहाँ पे होगी जीरो पॉइंट फाइव पाई मैं कॉमन ले लेता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा वन प्लस और ये इसका डबल टू, फिर उसका ये ट्रिपल है देखो थ्री, ये उसका फोर टाइम है फोर, कितने टर्म हो गए आपके, ये थ्री टर्म्स नहीं, ये दिए उन्होंने थर्टीन टर्म है, थर्टीन टर्म, तो थर्टीन टर्म्स हैं बेटे। अब चलिए, तो ये हो जाएगी जीरो पॉइंट फाइव पाई और ये आपका ए पी है, और इसका आप सम कैसे निकालेंगे, मैं यहाँ से निकाल दूँ अलग से, यहाँ दिखाता हूँ। तो S of thirteen equal to thirteen by two, और ये होगा टू ए, ए की वैल्यू कितनी है वन प्लस थर्टीन माइनस वन कितना हो जाएगा ट्वेल्व इंटू डी कितना है, इसमें देखिए अंदर वाली सीक्वेंस, जो बाहर वाली छोड़ दी मैंने, ये कॉमन लेने के बाद बहुत साफ सुथरी सीक्वेंस मिलती है, तो ये आपका कॉमन डिफरेंस है वन।
और अभी आप देखेंगे तो ये हो जाएगा thirteen minus one twelve, twelve one जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड टू फोर्टीन, तो thirteen into fourteen by two, two से काटूंगा सेवन, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन, तो ये नाइन्टी वन आ जाता है। अब ये पॉइंट फाइव का मतलब होता है वन बाई टू, और पाई की वैल्यू इन्होंने ट्वेंटी टू बाई सेवन दी है, तो ये zero point five into twenty two by seven into ninety one, और पॉइंट फाइव को मैं लिख सकता हूँ वन बाई टू, टू से इसे काटेंगे तो ये होगा इलेवन, तो ये होगा आपका नाइन्टी वन नाइन्टी वन, तो ये होगा वन, और वन के बाद देखिए फिर क्या होगा, ये जीरो फिर जीरो फिर वन, तो ये होगा one zero zero one upon seven, और ये सेवन वन जा सेवन कितना थ्री होगा, फिर सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट के बाद टू बचा और ये आपका ट्वेंटी वन, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो ये होगा आपका वन फोर्टी थ्री। और आपको दिया है किसमें, सेंटीमीटर में, तो टोटल लेंथ हो जाएगी वन फोर्टी थ्री सेंटीमीटर। तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर एटीन, और अभी नाइनटीन्थ क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर दिया है आपको two hundred logs are stacked in the following manner, two twenty logs in the bottom row, nineteen in next row, eighteen in next row and so on. और इसके बाद उन्होंने बोला in how many rows are the two hundred log placed and how many logs are in the top row. ठीक है, आइए देखते हैं तो कैसे उनको रखा गया है। ये आपको फिगर में दिया हुआ है, देखो वहां से आपको सपोर्ट मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे नीचे वाली में ऐसे ट्वेंटी रखे हुए हैं, फिर मैं काउंट नहीं कर रहा हूँ, मैं ऐसे ही आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ। फिर उसके बाद एक कम, फिर उसके बाद उन्होंने एक और कम कर दिया। इस तरह करते हुए अब लोग के एक के ऊपर एक ले रोज पर रखते जा रहे हैं। ठीक है, अब उन्होंने जो बोला है, ये बोला सबसे नीचे वाली में कितने हैं, ट्वेंटी, उसके ऊपर में नाइनटीन, उसके ऊपर कितने होंगे, एटीन। ये क्वेश्चन नंबर आपका नाइनटीन है। सो here sequence जो बनेगी, सीक्वेंस will be, क्या होगी सीक्वेंस, देखो ये होगी ट्वेंटी, फिर क्या होगा नाइनटीन, फिर एटीन, फिर सेवनटीन, इस तरह आपकी सीक्वेंस बनेगी। आप देखें यहाँ पर फर्स्ट टर्म जो है वो ट्वेंटी है, और डिफरेंस देखो nineteen minus twenty minus one, eighteen minus nineteen minus one, seventeen minus eighteen minus one, यानी कि एक ए पी बनेगी और यहाँ पर डी होगा माइनस वन। और आपसे जो दिया हुआ है उन्होंने 200 दिया हुआ है, एस एन की वैल्यू 200 दी हुई है, और दो चीज़ें पूछी उन्होंने, एक तो एन पूछा है और एक उन्होंने लास्ट वाली रो यानी ए एन, उसमें कितने लॉग्स हैं, यानी कि आपको पूछा है लास्ट वाले टर्म का वैल्यू कितना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एस एन का फार्मूला हम लगाएंगे using S N equal to N by two, ये होगा two A plus N minus one into D, और ये होगा आपका 200। मैं आपको यहाँ लिख दूँ, let there are N rows, अभी इसके आगे एन को यूज कर सकते हैं। तो बाकी हमारे सबके जब यूजुअल टर्म यूज कर रहे हैं हम लोग, तो ये आपका N by two into two A की वैल्यू देखो two into twenty plus N minus one और डी की वैल्यू है माइनस वन। तो जब हम इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ क्या मिलेगा आपको, ये मिलेगा 200 equal to N by two into forty plus minus हो जाएगा forty minus N minus one. Two को मैं इधर ले आता हूँ, ये 400 हो जाएगा इक्वल टू एन इंटू, और देखो यहाँ पे forty minus N plus one हो जाएगा ये, तो ये एन इंटू ये फोर्टी वन माइनस एन लिखेंगे हम इसको, तो ये आएगा forty one N minus N square equal to four hundred, जिसको आप लिख सकते एन स्क्वायर, लेफ्ट में ला रहा हूँ मैं सभी टर्म को, minus forty one N plus four hundred equal to zero. तो इस तरह आपको एन में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिलती है। इसको एन के लिए सोल्व करते हैं, तो चलिए देखते हैं। एन स्क्वायर माइनस, और ये जब हम फोर्टी वन या फोर हंड्रेड को लेंगे तो फोर हंड्रेड देखो यहाँ पर ये आएगा, जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो ये 200 हो जाएगा, अभी आपका 100 हो जाएगा, फिर आपका 50 हो जाएगा, लाना कितना है 41, फिर 2 से चले जाइए 25 हो जाएगा, ओड आ गया। तो अभी देखिए 16 और 25 41, तो ये 51 नहीं 41 है। तो आइए यहाँ पर देखते हैं, ये होगा माइनस का ज़्यादा है, दोनों भी माइनस के ही आएंगे, तो माइनस ट्वेंटी फाइव एन और माइनस का ही आएगा sixteen N plus four hundred equal to zero. आइए आगे बढ़ते हैं। ये आपका एन फैक्टराइजेशन कर रहे हैं, N minus twenty five minus के सिक्सटीन, फिर N minus twenty five equal to zero. अब यहाँ पर आप देखिए एक एन माइनस ट्वेंटी फाइव होगा और एक एन माइनस सिक्सटीन, दो फैक्टर हो गए इक्वल टू जीरो। या तो आपका N minus twenty five equal to zero होगा या फिर N minus twenty six, sixteen, क्योंकि इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो है तो इसमें कोई एक फैक्टर जीरो होगा। तो N minus twenty five equal to zero या फिर N minus sixteen equal to zero, आपने पिछली क्लासेस में भी किया ऐसा। तो एन इक्वल टू ट्वेंटी फाइव या एन इक्वल टू सिक्सटीन। आप जरा देखिए, हम बोलेंगे इनमें से कोई एक नंबर कौन सा राइट है या दोनों राइट है, वो चेक करते हैं। अब अब मैं ए सिक्सटीन निकालता हूँ पहले। ये वैल्यू आएगी देखो a plus sixteen minus one into d, तो कितनी वैल्यू आएगी ये, ए की वैल्यू आपको मालूम है ट्वेंटी प्लस सिक्सटी माइनस वन ये फिफ्टीन हो जाएगा इंटू डी की वैल्यू माइनस वन, तो ये वैल्यू आती है आपकी twenty minus fifteen that equal to five. और जब हम ए ट्वेंटी फाइव निकालेंगे तो ये आएगा a plus twenty five minus one into d, ये वैल्यू है आपकी ट्वेंटी प्लस और ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, डी की वैल्यू आपको पता है माइनस वन है, यहाँ हम लेकर के चल रहे हैं ऑलरेडी। तो इधर आप देखेंगे तो कितना होगा वैल्यू, माइनस के ट्वेंटी फोर और प्लस का ट्वेंटी तो माइनस के फोर हो जाएगा। ये नॉट पॉसिबल, क्यों? नंबर ऑफ वुडन लॉग ये माइनस फोर नहीं हो सकते, जीरो हो सकते। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो आपका डी का वैल्यू है नेगेटिव है। तो यहाँ पे क्या होता है, मैं आपको एक एक्चुअल में बताऊँ कि जब कभी आपका टर्म कहीं जीरो आया होगा तो उससे अगला टर्म क्या हो जाएगा, माइनस वन, उससे अगला माइनस टू। तो ये कुछ इस तरह मैं अभी समझाऊंगा आपको, पहले मैं आंसर कर दूं। तो ये पॉसिबल नहीं है, और यदि ये पॉसिबल नहीं है तो देयरफॉर आप क्या आंसर देंगे, देयरफॉर एन इक्वल टू तो सिक्सटीन लेंगे एंड ए एन की वैल्यू वो आपका फाइव लेंगे। ये तो आपका आंसर हुआ। और ये क्यों नहीं लेंगे इसको मैं समझाऊँ, आपके आगे भी काम आएगा कि जब हम इस तरह जो डिक्रीजिंग सीक्वेंस होती है, इसमें देखो मैं यहाँ बताता हूँ आपको, तो टर्म आगे चलते चलते कहाँ जाएंगे, मैं जीरो से ठीक पहले टर्म बताता हूँ। तो यहाँ मैं चलो लिखा सिक्सटीन टर्म ही बताता हूँ। सिक्सटीन टर्म आपका जो आएगा ये फाइव आएगा। अब फाइव से आगे ये आपका सिक्सटीन्थ हो गया, ये सेवनटीन्थ, एटीन्थ, नाइनटीन्थ, फिर ट्वेंटियथ, फिर twenty first, twenty second, twenty third, twenty fourth, twenty fifth, ऐसे नंबर आएंगे। तो यहाँ पर क्या आएगा देखो, ये आएगा, क्या दिया था आपको, फाइव, ये फाइव है, ये फोर है, ये थ्री है, तो ये आएगा कितना, टू, फिर वन, फिर ये जीरो, फिर क्या आएगा माइनस वन, फिर माइनस टू, फिर माइनस थ्री, फिर माइनस फोर। तो आप देखिए यहाँ तक का जो सम था, यहाँ तक का सम, ये पूरे हो गए कितने, ये हो गए पूरे आपके टू हंड्रेड। अब इसके आगे यदि हम लोग देखें यहाँ तक का, यदि मैं सम लूँ ट्वेंटी फिफ्थ तक का तो भी आपका सेम आएगा। यदि यहाँ तक का सम टू हंड्रेड है तो यहाँ से आगे के टर्म देखो, माइनस फोर प्लस फोर से कट गया, थ्री माइनस थ्री से, टू माइनस टू से, वन वन से, तो ये सब का सम आगे का जीरो हो जा रहा है और इसलिए यहाँ तक का सम भी आपका टू हंड्रेड ही रहेगा। और इसी इफेक्ट की वजह से आपको एक और टर्म आ जाता है that is twenty fifth, जहाँ आप बताते हैं कि twenty five, N equal twenty five के लिए भी सम सेम रहेगा। तो यहाँ पर दूसरी जगह ये चोरी पकड़ी जाती है, ये कहाँ पर जाकर पकड़ा जाता है कि जो नंबर ऑफ वुडन लॉग हैं वे हमारे नेगेटिव आ जाते हैं, जैसे कि अभी यहाँ पर माइनस फोर आया था जो कि पॉसिबल नहीं है। तो फिर सही आंसर क्या है यहाँ पर, sixteenth term is the right answer. तो चलिए अभी देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और अभी यहाँ पर ट्वेंटियथ क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि in a potato race a bucket is placed at the starting point which is 5 meter from the first potato and the other potatoes are placed 3 meter apart in the straight line. There are 10 potatoes in the line as shown in figure. Okay, total 10 potato है हमारे पास और पहला जो पोटैटो है वो 5 मीटर पे है और बाकी के जो है वो 3 मीटर 3 मीटर 3 मीटर की डिस्टेंस पर फर्दर रखे हुए हैं। A competitor start from the bucket, pick up the nearest potato, run back, uh, with it, drops it in the bucket, run back to pick the next potato, run to the bucket to drop it in, and, uh, she continue in the same way until the until all the potato are in the bucket. What is the total distance the competitor has to run? तो जो फिगर आपको दी गई है यहाँ पर आप देखेंगे ट्वेंटियथ क्वेश्चन में, तो यहाँ पर बकेट रखी हुई है और जो फर्स्ट पोटैटो है ये यहाँ से 5 मीटर पे रखा हुआ है और नेक्स्ट वाला जो है ये 3 मीटर पे, और इस तरह से आप हर नेक्स्ट जो है वो 3 मीटर पे ही रखा गया है और टोटल जो है ये आपके पास 10 पोटैटो हैं। ठीक है, 10 पोटैटो और ये आपका बकेट, इस बकेट में आपको पोटैटो को ला के रखना है। यहाँ पे जो कॉम्पिटिटर है वो पहले जाएगा और उसको पहले जाना है, जा कर के जो यहाँ पर दिखा रखा है उसको वापस ला करके पोटैटो बकेट में डालना है। इस तरह जो यहाँ पर एक गर्ल का फोटो दिया हुआ है, तो वो पहले पोटैटो को लेकर वापस आती है। तो इस तरह जो पहला पोटैटो वापस ला, वापस आकर के और बकेट में रखने का टोटल डिस्टेंस है उसे मैं ए वन कह रहा हूँ, that's equal to 2 time of 5, that's equal to 10, क्योंकि 5 जाने के लिए और 5 वापस आने के लिए। अब मैं ए टू की बात कर रहा हूँ, देखो वो 2 टाइम ऑफ, देखो 5 और 3 8 गए और फिर वापस आए, और जब वापस आए तो फिर twice of 5 plus 3 that's equal twice of 8 और that's equal to 16। A three को चेक करेंगे, देखो twice of 5 plus 3 plus 3, तो कितना हुआ देखो यहाँ पर ये 11 हुआ, तो 2 into eleven that's equal to 22। इस तरह आपको टोटल कितने जाना है, 10 तक जाना है, तो मैं 10 भी निकाल सकता हूँ। ए टेन की वैल्यू कितनी होगी, twice of Five plus three plus three plus कितने टाइम जाएगा ये आपका? नाइन टाइम, और इस तरह आपका इसका वैल्यू आ जाएगा। तो उसको ढूँढने के बजाय हम यहाँ पर डायरेक्ट चलेंगे, क्योंकि सिर्फ एक को ढूँढने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, हमें सबका सम निकालना है। उन्होंने बोला टोटल डिस्टेंस कितना चला, तो इस तरह सीक्वेंस जो बनेगी, सो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग टेन टर्म्स, ठीक है। सो सीक्वेंस विल बी, ये हो गया आपके टेन, सिक्सटीन, ट्वेंटी टू ऐसे, और इसमें टेन टर्म्स होंगे। तो आइए यहाँ देख सकते हैं जो पहला टर्म है ये आपका टेन है, और जो डिफरेंस आप देखेंगे तो सिक्सटीन माइनस टेन सिक्स, फिर ट्वेंटी टू माइनस सिक्सटीन सिक्स, तो इस तरह हर एक के बीच में सिक्स का डिफरेंस आएगा। तो डी की वैल्यू होगी sixteen minus ten that's equal to six, और एन की वैल्यू भी आपके पास है that is total, there are total ten potatoes. और आपको क्या निकालना है यहाँ पर, टोटल डिस्टेंस। तो हमें एस एन का वैल्यू पता करना है, तो फॉर्मूला लगाएँगे N by two, two A plus N minus one into D. यहाँ पर टेन बाई टू, एन की वैल्यू टेन है, टू इंटू ए की वैल्यू टेन है, N minus one ten minus one, और डी की वैल्यू सिक्स है। It will become five into twenty plus, और ये नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर, और ये हो जाएगा आपका सेवेंटी फोर इंटू फाइव, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और two thirty seven. Therefore total distance covered ये होगा थ्री हंड्रेड सेवेंटी मीटर। तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और इस तरह आपकी एक्सरसाइज 5.3 कंप्लीट होती है। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं और ये आपके फर्दर अगली क्लास में भी काम आएंगे। यदि ये कॉन्सेप्ट आपके अच्छे से क्लियर हुए तो उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, और अभी आप इन सभी क्वेश्चंस का अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा।